एक एकड़े इदल चाहिए, एक एकड़े मुगल चाहिए, स्वराज जक्ख चाट्याथ साब ले लोग वसियात में बहुत कुछ छोड़ जाते हैं मैं तेरे लिए कर्ज छोड़ कर जा रहा हूँ इस मिट्टी की आजादी अब हिंदू हिंदू को करटेगा बोट मोटेल्या फाउजा गयों केलला अल्ला मंजी चुल्तान डवा अनाबला खर यश जेस तरह उत्तर हिंदूस्तान का पाया तख्त है दिल्ली उसी तरह डखन हिंद का पाया तख्त होगा गोंधाना सोलासो सत्तावन सिपाईयों आगे बढ़ो सिवा को जशने सालगिरा में पुलाओ और इसी लाल कि लेके दिवाने आम में हम उसे उसकी आउका दिखा देंगे जब तक कोंधाना पर फिर से भगवा नहीं लेराता हम चूते नहीं पहनेंगे काई खबर भाईर जी तरशास्ता का नचे सरदर्पुनेचा बाजुचा सपटेला नहीं गुंद लगालता मुडबर मावलानी के लिल्या गनिमी कावेता चाहे इतना हसान नहीं है ये कीला हासिल करना कॉंधाना जीतना इतना आसान नहीं है एक ही शिलेदार है जो एकामगिरिफ फतेय कर सकता है आप कोई इस सुलेह नामे पर मुहर लगानी होगी सिवा यहां आकर बहुत बच्टाएगा एक बार अगर हमने कॉंकण पर कप्जा कर लिया तो पर सिवा की सारी समंतरी ताकत खत्म हो जाएगी मुक्काम उम्रट नाव सुबेदार तानजी मालुसरे वनहरा फते होत नहीं है अंत्यास अठी अपला मनसूबेबाज मराठी वाघत्स हवा शंबूराजे दिल्ली चा तकताला ही मराठी मुल्खाचा स्वाभिमान अगर आख कहे तो राजगर पर धावा बोल दे तीन हजार पाच हजार नगराज मग साट बाबा सब कह रहे है कि उद्यवान के पास बहुत बड़ी सेना है कैसे हर आएंगे अब तू ही बता सिवा के मुमानियत करनी ज़रूरी है उसकी नाक में नकील डालनी ही होगी सिवाजी को खत्म कर देंगे तो ऐसे गुस्ताखों की हिम्मत पस्त हो जाए कौरब और पांडुमों में जीत किसकी हुई अपन हत्यारूचलाइच दे राजन सटी कुमर जी धाड़स चातीशी आडी मरण पाथीशी बांधून जकतात मरा थे भॉलाखाँ तेरी मिट्टी जजबात से जुड़ी है और मेरी आकर पानी से तु जान दे सकता है मा जान ले सकता हूँ अनमाराश्राच अमाती साथी मतलब तुम पागल हो हर मराथा पागल है सुराज का शिवाजी राजे का खाना चा दालानों परन्तों पोशाला कित्ती अलड़ा अगर हर मराथा संभाजेसा होगा तो हम दक्खन में कभी राज नहीं कर पाएंगे हमारा एक-एक मावला उन सेकडों साहिनिकों पर फारी पड़ेगा तुमानी बादे अस्मानी ये लवकरचा में शंभूरा जान बरबर आगरे अला प्रस्थान का सिवाजी ते जो भी पंगा लेगा वो अल्ला को क्यारा हो जाएगा आएगा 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 पहिला वार नाक मुला चाएगा आएगा आएगा शंद्रबदी शिव महाराजी आएगा जय हो जय हो धर्मभीर शाम सभी रास्ते शत्रों ने रोक लिये हैं राजे हम तुम्हे अपनाना चाहते जब शिवाजी राजे की तलवार चलती है तो औरतों का घूंगत और भ्राम्मिनों का जनेयों सलामत रहता है मुगली आशम अपने हवेले करिये थे थी आज से इस हवेली पर हमारे पहरे रहेंगे उसे ऐसी जगा मारेंगे अबकी बार सिवा को यहां बढ़े की सताह में बुला कर मारेंगे जिस तरह मिट्टी के हर कड में पहाड होता है हर बीज में एक जंगल हर तलवार में एक सेना उसी तरह हर एक मराठा में चुपा है आज हम बात करेंगे ताना जी के बारे में ताना जी जिनका पूरा नाम था ताना जी मालू सरे वह मराठा समराज के मराठा सेना में सुबेदार सरदार थे वह छटपस सिवाजी महराज के साथ मराठा समराज हिंदी सुराजस थापना के लिए सुबेदार के रूम में काम करते थे सुबेदार जिसे किलेदार भी कहा जाता था ताना जी छटपस सिवाजी महराज के बच्पन के मित्र थे वोई बच्पन में एक साथ खेले थे ताना जी 1670 इसबी में सिंगड की लडाई में अपनी महत्पूर भूमगा के लिए जाने जाते हैं इन्होंने कुंडारा किला को वापस पाने के लिए अपनी जान तक गवादी थी ताना जी ने कुंडारा किला के लिए अपने बेटे की साधी तक को टाल दिया था और कहा कि पहले कुंडाडा की साधी होगी और बाद में उनके बेटे राइबा की उन दिनों सुवेदार ताना के बेटे राइबा के ब्युवाह की तियारिया चल रही थी उसी वक्त ताना जी सिवाजी महराज के घर अपने बेटे की साधी का अमंत्रण लेकर पहुंचे तब उन्हें पता चला कि छटपस सिवाजी महराज कुंधाड़ा पर चड़ाई करने वाले हैं तब ताना जी ने कहा कि मैं कुंधाड़ा जीत कर लाऊंगा कुछ इत्यासकारों का मानना है कि एक दिन सिवाजी महराज की मा जीजा भाई अपने महर की खड़की के सामने बैठी अपने बाल खींच रही थी तब ही उन्होंने कुंधाड़ा पर लहराता हुआ मुगल का ज्हंड़ा देखा और वे काफी दुखी हुई इसी दोरान उन्होंने अपने बेटे सिवाजी महराज को एक संदेशा भीजवाया और कहा कि जितनी चल्दी हो सके वो मुझसे आके मिले जब संदेशा सिवाजी के पास पहुचा तो एक कुछ ही देर में अपनी मा के पास मिलने पहुच गए और अपनी मा जीजा भाई से पूछा की क्या बात है तो उनकी मा ने कुंधाड़ा किला को वापस पाने की बात कही इस पर सिवाजी महराज भी बहुत दुखी हुए उन्होंने कहा कि कुंधाड़ा जीतना अब आसान नहीं है क्योंकि वहाँ पर मुगलो दौरा पाँच हजार से निकतैनात किये गए हैं और वहाँ की सुरच्छा बहुत कड़ी है तब जीजा भाई ने सिवा जी महराज से कुंधाड़ा को जीतने की जित की कुछ इतिहास कारों का मानना है कि जब जीजा भाई जी को छटब साहु जी महराज ने कुंधाड़ा किला जीतना नामुंकिन बताया तो वह अत्यादिक कुरोधित हो गई और कहा कि अगर कुंधाड़ा किला वापस नहीं लाए तो वह उनको सराब दे देंगी और उनका सारा समराज नश्ट हो जाएगा इस पर सिवाजी महराज को अपने दोस्त ताना जी की याद आती है और वह ताना जी मालुसरे को संदेशा दे कर बुलाते हैं जब ताना जी सिवाजी के यहां पहुंचते हैं तो उनकी हिम्मत नहीं होती है कि वे ताना जी से कह सके कि कुंधाड़ा पर आकरमड करो क्योंकि कुंधाड़ा जीतना बहुत ही मुश्किल हो गया था आज तक जितने भी लोगों को आकरमड के लिए भेजा गया था उनमें से कोई भी वापस नहीं आया था सिवा जी महराज ने ताना जी से कहा कि आपको मेरी माने बुलाया है वो यह सुनकर काफी खुस हुए और तुरंत मा जीजा भाई के पास पहुँचे तब जीजा भाई ने इन्हे कुंधाडा को वापस लाने की बात कही ताना जी अपने बेटे के दिवाह जैसे काम को छोड़ कर कुंधाडा पर आकरमण के लिए चले गए 37 साहु जी महराज की सेना में कई सरदाव थे परन सिवा जी महराज ने कुंधाडा के लिए ताना जी को चुना था लेकिन ताना जी मारे गए जब सिवाजी महाराज ने यह समाचार सुना तो यह बहुत दुखी हुए और उनके मुह से निकल पड़ा गढ़ आला पड़ सिंगेला जिसका मतलब होता है कि किला तो हमने जीत लिया पर अपना सेर खो दिया ताना जी की मुर्दियों के बाद कई दिनों तक सिवाजी महाराज उनकी याद में रोते रहे और उन्हेंने कुंड़ा के लिए का नाम बदल कर सिंगगड का किला नाम रख दिया ताना जी महराज का जनम सत्री स्ताब्दी में महराष्ट के कौंकर प्रांत में महाड के पास उमर्थे में हुआ था वोई बच्पन से छटबस स्वाजी महराज के साथ ही थे ताना जी राव स्वाजी के साथ हा लडाई में जाते थे ताना जी को तलवार बाजी और लड़ाई करने का बहुत सौक था यह कारत भाग्यों सिवा जी के सबसे अच्छे दोस्त थे ताना जी मालुसरे जब कुंधाडा किला को जितने के लिए गये थे तो एक अपने साथ उनके भाई सौर्या जी मालुसरे और अपने मामा सिलार मामा को साथ लेकर गये थे वह पुरे 342 सेनिक लेकर गये थे ताना जी मालुसरे सरीर से हट्टे कटे और सक्टी पोड़ थे कुंधाडा किला एक बहुत ही मातपूर अस्थान पर इस्तित था यह जमीन से बहुत उचे पहाडों पर बना हुआ था इसकी उचाई समुन्द तल से 44 सुप्रिट की उचाई पर इस्तित है जिससे कि यह राजनितिक काड़ों से भी काफी मातपूर था आज की समय में या पुड़े से लगभग 30 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है यह किला जीतना सिवा जी महराज के समराज के लिए बहुत ही मातपूर था कुंधाडा पर आकरमण के लिए ताना जी अपने सैनिक के साथ एक यसोनती नाम की पालतू को ले गये थे जो कि एक बड़ी चिपकली जैसी होती है इसे अलग-लग राज्यों में अलग-लग नामों से पुकारा जाता है या चिपकली आकार में लग-भग 5 फिटकी थी और या बड़ी चिपकली आसानी से दिवार पर चड़ सकती है और खड़ी चट्टानों पर भी चड़ सकती है इतना ही नहीं या अपने साथ कई लोगों का वजन भी संभाल सकती है ताना जी और उनके सेनकों की टुकडी रात के घने अंधेरे में पस्यमी भाग जहां पर उचे पहाड़ों के खड़ी चड़ाई थी वहां पहुँचे और अपनी ये सौन्ती यानी बड़ी छिपकली की कमर में रस्टी बांधी और उसके सहारे कुंधाडा किले पर चड़ाई करने लगे कुंधाडा किले के पस्यमी भाग में पहाड़ी होने के कारण वहां पर मुगलों का पहरा कम होता था और वहां पर ज़्यदा सैनिक तैनाथ नहीं थे कहा जाता है कि तानाजी मालूसरे बहुत ही चालाग थे सिंगड की चड़ाई से पहले वह कुंधाडा किले में पहुँच गये थे और जासूसी करने लगे थे और उन्होंने कुंधाडा की किले के बारे में एक दिन में एक काय तक खा जाता था तानाजी उनके गड़ पर ही जासूसी करते रहें और उन्हें पता चला की वहां पर बहुत बड़ा फंसन होने वाला है तानाजी कुंधाडा पर चड़ाई के लिए वोई समारोह वाली रात चुनी उस राज सभी मुगल सैनिक भी सराब और अफिम के नसे में धुद थे उध्यभान भी उसी नसे में धुद था तानाजी और उनके सैनिक चिपकली की मदद से किले पर चढ़ाई करने लगे और कुंधाडा पर तेनाद मुगल सैनको को चुपके से मारने लगे और फिर कुंधारा का कल्यार दरौजा खोलने के बाद और भी सेनकों पर हमला बोल दिया जब ये बात उदैभान को पता चली तो उसके सेनकों पर हमला हुआ है तो वह उस वक्त सराब और अफिम के नसे में धुत था और अपनी रानियों के साथ बिस्तर पर था उसने अपने सेनापती को लटने के लिए भेजा उसका सेनापती भी अपनी बेगमों के साथ बिस्तर पर ही था कहा जाता है कि जब वह लड़ाई करने के लिए गया तो उसने अपनी सभी बेगमों को मार डाला था ताकि उसके मरने के बाद कोई दूसरा उनके साथ संबंध ना बना सके वो अपनी सारी बीबियों को मारने के बाद उनका खोन अपने माथे पर लगाया और ताना जी से लड़ने चल दिया वो अभी बहुत ताकतवर था वह भी हर दिन कई किलो गाय का मांस खा जाता था ताना जी ने उसके सर से लेकर उसके नाभी तक उसके दो हिस्सों में अपनी तलवार से 20 से चीर दिया यह जानने के बाद भी उधैबान लड़ाई करने के लिए बाहर नहीं आया और उसने अपने बारा पुत्रों को लड़ने के लिए भेजा लेकिन ताना जी ने उसके बारा पुत्रों को 24 टुकडों में कार दिया यह सुनकर उधैबान बहुत ही गुस्से में हो गया और वह अपने हाथी को बहुत सारी अफिम मिला कर ताना जी के पीछे छोड़ दिया कहा जाता है कि उधैबान का यहाथी बहुत ही कुरूर था और यह पहले भी कई लोगों की जान ले चुका था वह इस हाथी को अकसर युद्ध में प्रियोग किया करता था ताना जी ने उस हाथी की सूण काट कर उसे भी खतम कर दिया अब उधैबान अपनी सारी रानियों को मार कर ताना जी पर तूट पड़ा और दोनों के बीच गमासान युद्ध हुआ इसी बीच ताना जी का एक हाथ कट गया और वे गंभी रूप से गायल हो गए लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और अपने पगड़ी से अपने उस हाथ को बांद कर दुबारा उधैबान से लड़ने लगे इस लड़ाई के दौरान उधैबान भी काफी गायल हो चुका था तब ही उसी वक्त सिवाजी महराज की फाउज वहाँ पहुँच गई और उन्हेंने उधैबान को मार गिराया और किला को जीत लिया कुछ इतिहासकारों का मानना है कि उधैबान को ताना जी ने ही मारा था लेकिन कुछ इतिहासकारों का मानना है कि उदेभान को ताना के मामा सुलार मामा ने उसका गला गोड़ दिया था ताना जी बहुत घायल हो गये थे और उनकी मरत्य हो गई थी यह समाचार जब सिवाजी महराद ने सुना तो यह किला पर पहुँचे वहाँ पर सारे सैनिक सिवाजी को घेर लिये और जीत की बढ़ाई देने लगे परंसिवा जीने सब को सांध किया और जशन मनाने से रोग दिया उन्हेंने कहा किला तो जीत लिया पर मैंने अपना सेर खो दिया इसके बाद इस किले का नाम बदल कर सिंगड का किला नाम रख दिया गया और पुडे नगर के वाग व्याडी नामक भाग का नाम बदल कर नर्बीर ताना जी वाडी कर दिया गया इसके बाद ताना जी की कई मूर्तिया और इसमारक भी बनाये गए ताना जी दा अंसंग वारियर ताना जी के जीवन पर आधरित फिल्म है जिसे ओम रहुत ने डायरेक्ट किया है और इसमें अजेदोगन, काजोल और सैफली खान में लीड रोल में है ये फिल्म टी सिरीज और अजेदोगन फिल्म्स के तहद रिलीज की गई थी इस फिल्म की कहानी कॉंडाला के लिए को जीतने की कहानी है इस फिल्म में मुजिक दिया था संदीब सिरोडगर ने इस फिल्म के डायरेक्टर ओम रहुत ने अपने निर्देशन की सुरुआत फिल्म लोकमान एक युग पुरुस से की थी जो की 2015 में आई थी इस फिल्म को काफी सराहा गया था फिर इस फिल्म की लोक्रिता और मांग कोकारड इसे महराठी में भी डब किया गया इसमें ओम रहुत इस वक्त की सबसे बड़ी फिल्म आदपुरुस कर काम कर रहे हैं दाना जी की सुटिंग 25 सितंबर 2018 में शुरू हुई थी और मई 2019 के भीतर पूरी हो गई थी ट्रैक अलबम अजे अतुल द्वारा लिखा गया था इस फिल्म का म्यूजिक दी स्रीज द्वारा जारी किया गया था तनाजी को भारत में 3D में 10 जनुरी 2020 को रिलीज किया गया था फिल्म को काफी पसंद किया गया था खास कर अजे दोगन और सैफली खान को अलोचात्मक परसंसा मिली थी इस फिल्म का एक्षन, बी अफेक्स और म्यूजिक को काफी पसंद किया गया था इस फिल्म ने पुरी दुनिया में 3.67 बिलियन रुपे की कमाई की थी और बॉक्स आफिस पर ब्लॉक बास्टर साबित हुई थी इस तरह से 2020 की सबसे ज़्यदा कमाई करने वाली फिल्म बन गई थी फिल्म को अठारवे गोल्डन ग्लोब आवार्ड में दिखाई जाने वाली सब्षेट बिदेशी फिल्म में से एक चुना गया था और शट्वे राष्टी फिल्म परुषकारों में इस फिल्म ने संपूर इंटर्टेनिंग और सबसे ज़्यदा पसंद की जाने वाली और सबसेट अबनेता अज़ेदोगन को परुषकार और सबसेट पुसाग डिजाइन के परुषकार जीते थे चाशटोए फिल्म परुषकारों में टाना जी को सबसेट फिल्म और सबसेट अबनेता अज़ेदोगन सहीद त्यारा नमंकन पराप्त ही थे और सबसेश्ट निल्देशक अमराउत और सबसेश्ट साहय कविनेता सैफली खान सहित चार पुरसकाल जीते थे अब जानते हैं इस फिल्म की कहानी के बारे में इस फिल्म की सुरूआ 1647 में होती है जहां हमें दिखाय जाता है कि ताना जी के पिता ताना जी को तलवार बाजी सिखा रहे होते हैं फिर उम्रत में मुगलो का हमला होता है और ताना जी के पिता की मृति हो जाती है ताना जी के पिता उन्हें वसीहत में कर्ज देने की बात कहते हैं फिर अगले सीन में 17 साल बीच चुके हैं और वक्त है 1664 का अब ताना जी बड़े हो चुके हैं और अब ताना जी छटपस सिवाजी महराज की मराठा सेना के परमुक सुवेदार बन जाते हैं और मराठा सेना में घुसपैट करने वाली मुगल सेना पर हमला करते हैं और सभी क मार देते हैं अब 1665 में मुगल समराड और अंग्जेब अपने सबसे भरोसे मन जरलों में से एक अंबर के राज़त जैसिंग को सिवा जी को पकड़ने के लिए भेजते हैं जो कि दक्कन के पठार में उसके हो रहे बिस्तार में रुकार्ड पैदा कर रहे हैं फिर कुलंदर की लड़ाई में सिवा जी को अपने 23 किलों के साथ कबजा कर लिया जाता है और सिवा जी को बंदी बना लिया जाता है बात में मुगल से नपती बेसक खान सिवा जी महराज की मा जीजा भाई का अपमान करते हुए सिवा जी का महतपूर किला कुंधाना पर कब आए जाता है अब पान साल बीच चुके हैं 1670 बी का वक्त है सिवा जी को उनके एक जासूस द्वारा पता चलता है कि औरंग जेब अपने राजपूत सेना पती उदेभान को कुंधाडा से सिवा जी के समराज पर हमला करने के लिए भेजता है तब सिवा जी ताना जी के कुंधाडा पर हमला करने के बारे में सोचते हैं लेकिन उसमे ताना जी के बेटे राइबा की साधी की तैयारिया चल रही थी इसलिए वे ताना जी को इस मिसन पर नहीं भेजना चाहते थे इसी बीच हमें दिखाय जाता है कि ताना जी अपने परिवार के साथ होली मना रहे होते हैं और सारे मराठा युद्ध की तैयारी में लग जाते हैं सिवा जी अपने सभी सिनापतियों से इस युद्ध के बारे में ताना जी से ना बताने की बात कहते हैं राइबा की साधी के लिए जब ताना जी सिवा जी महराज के गढ़ जाते हैं तो उन्हें पता चलता है कि यहां पर युद्ध की तैयारिया चल रही हैं जब वह सिवा जी से इसके बारे में पूछते हैं तो वह मना कर देते हैं और कहते हैं कि कोई तैयारी नहीं हो रही है ल और वह अपने बेटे राइबा की साधी टाल देता है। देभान बुरहान पुर पहुंचता है। तब ताना जी इस पर विचार कर रहे होते हैं क्यों कुंधाड़ा पर किस रास्ते से आएगा। ताना जी एक योजना बनाते हैं। लेकिन एक धोखेबाज मराठा इसके बार मारना चाहता है। और फिर सिवा जी को बरबाद करके अपना हाथ उदेभान से मिलाना चाहता है। उदेभान अपने राजपूर सेनापती जगज सिंग की बहन कमला देवी को भी कैद करके साथ ला रहा होता है। चूलिय जूकी पसल का भतीजा होता है उदेभान को ताना जी की इस योजना को बिफल कर देता है और इसमें ताना जी के द्वारा उनके ही मराठे मारे जाते हैं इस पर ताना जी बहुत डुकी होते हैं। उद्यभान कुंधाड़ा पूचता है और वहाँ पर एक मराठो को उसकी छोटी सी भूल के लिए मार देता है जो कि उसके गढ़ की रखवाली कर रहा होता है तह तानाजी उसी मराठा के सवगों को लेकर मराठो की गाव पूचता है और उदेभान के खिलाफ लड़ने को कहता है जिससे वह उन मराठाओं के साथ कुंधाडा पर सिवरात्री समारों में चला जाता है जहां वह मराठों को धोखा देने वाले चूलिया को मार देता है यह देखकर उदेभान ताना जी को कैद कर लेता है और उसे टार्चर करने लगता है जगज सिंग अपनी बहन को बचाने के लिए ताना जी को कैद से भागने में मदद करता है तब ताना जी उसकी बहन को सिरात्री के दिन छुडाने का वादा करता है ताना जी चोर दौर के दौरा वहां से बाहर निकल जाते हैं और अपने घर उम्रत पहुंजाते हैं और वहाँ अगले युद्ध के बारे में बताते हैं उधर ताना जी के बेटे के बिवाह वाले भी बिवाह के लिए परेसान कर रहे होते हैं ताना जी अपनी पत्नी से वादा करता है कि वह इस युद्ध से जिन्दा वापस आएगा वो उसका दुलहन बनकर स्वागत करेगी उद्यभान ताना जी के भागने की वज़े से उन सभी सेनकों को फांसी पर लटका देता है जो कि उसकी सुरच्छा में तैनाथ थे करने के तैयारी कर रहे होते हैं वह पहाड़ी से चड़कर मुगलों पर हमला सुरू कर देते हैं और सभी मुगल सैनिक को मारने लगते हैं यह देखकर जगज सिंग कमला देवी को वहां से लेकर भाग जाता है जब उद्यभान को हमले के बारे में पता चलता है तो वह अपनी तॉब जिसका नाम नागिन होता है उसे राजगर पर निसाना लगाता है और तॉब के पलीते में आग लगा देता है यह देखकर ताना जी घोड़े पर चड़कर अपनी तलवार से उस जलते हुए पलीते को काट देता है और तोप का हमला होने से रुख जाता है लेकिन उसी वक्त उदेभान ताना जी का हाथ काट देता है जिससे ताना जी बहुत जख्मी हो जाते हैं ताना जी घायल होने के बावजूद अपने एक हाँ से लड़ते हुए, उदेभान को मौत के गाट उतार देते हैं और नागिन सहेट उदेभान को किल्ए से नीचे गिरा देते हैं और केसरीय जंटा कुन धारा पर लहरा देते हैं इसी भी सिवाजी महराज और उनकी सेना भी वहाँ पर पहुंचाती है और वो जब ताना जी को देखते हैं तुआ रोने लगते हैं और उनके मुह से निकल जाता है गड़ आला पड़ सिंग गेला जिसका मतलब होता है कि गड़ तो हमने जीती लिया लेकिन अपना सेर खो दिया इसके बाद सिवाजी खुद अपने हाथों से ताना जी के बेटे राइबा की साधी कराते हैं इसके बाद ताना जी की पतनी अपने कमरे में चली जाती हैं और बंद दर्वाजों के पीछे दुलहन के रूप में सजकर ताना जी का इंतिजार करने लगती है और एंग जेब का देच्छड भारत पर सासन करने का सपना सपना ही रह जाता है अब आए जानते हैं इस मूबी के कुछ फायक्स के बारे में अजे दुगन अपनी फिल्म सिवाए के बाद सरदार बैटल आप सारा गड़ी फिल्म बनाना चाहते थे जो कि 21, सिखो और 10,000 अफगानों के बेज सारा गड़ी पर आधारी थी लेकिन अगले साल दिवाली पर केसरी फिल्म का एलान हुआ तब अजे दुगन ने फिल्म को ना बनाने का फैंसला किया और इसे रद्द कर दिया इसी भीच अजे दुगन ने निर्देशक ओम राउत के साथ ताना जी मालुसरे के जीवन पर फिल्म बनाने का फैंसला किया जिसका नाम रखा गया ताना जीदा अंसंग वारियर। ताना जी का पहला लोग पीश छुले 2017 को जारी किया गया था और प्री प्रोडक्शन का काम अगले दिन शुरू कर दिया गया था। फिर अजे दोगन ने 6-8 महिनों तक इस फिल्म के भारी बेफक्स पर काम किया और फ फिल्म का नाम बदल कर तनहा जिदा अंसंग वारियर रख दिया गया फिर इसमें काजोल और सैफली खान को स्लेक्ट किया गया सैफली खान को उदेभान के लिए लिया गया था इसके लिए सैफली खान ने तलवार बाजी और घुड़ सवारी भी सी की थी इसके पहले अज करе इसके संगीद के बारे में इस फल्म का म्यूजिक अजे अतुल सचेद परंपरा मेहल ब्यास और पर चलिएनब को संभी द्वरा दिया गया था सप्लम में कुल चार गाने ठे जिनके बोल हैं संकरा रे संकरा माय भावानी घमंड कर तिनक तिनक जिसे गाया था मेहुलब्यास सुखवेंदर सिंग और सिर्या घोसाल सचे टंडन और प्रंपरा ठाकुर और हरसदीप कवरने अब आई ये बात करते हैं इसके बॉक्स आफिस के बारे में ताना जी ने अपने शु चुर्वाति सब्तहंक का संग्रह 61 करोड रुपे हो गया था 18 माच 2020 के अनुसार फिल्म ने भारत में 302 करोड रुपे की कमाई की तो था भी 200 में 54 करोड रुपे कमाए इस फिल्म ने दुनिया भर में 407 करोड रुपे कमाए थे और बाक्स आफिस पर एक बड़ी सफल फिल में चुना गया था अब आई जानते हैं इस फिल्म के रिवियू के बारे में ये फिल्म काफी अच्छी थी सारे के ट्रिक्स ने इस फिल्म की काफी परसंसा की थी खासकर परसंसा इसके बेफेक्स को मिली थी साथ ही अजे दोगन की एक्टिंग भी लाजवाब है सैफली ख ताना जी की भूम का बहुत ही अच्छे से निभाई है अजय दोगन ने भी इस फिल्म का डायरेक्शन किया है अजय दोगन वैसे भी एक मंजेव एक अलाकार हैं तो उनकी एक्टिंग पर कोई भी सक नहीं किया जा सकता आपको फिल्म जरा भी बोर नहीं होने देती पहला कि में एक लाजवाब फिल्म है आपको एक बार जरूर देखनी चाहिए साथ ही और भी क्रिटिक्स ने इसके अच्छे रिब्यू दिये थे रिब्यू अग्रिवेटर वेब्साइट राटन टोमाटोज पर ताना जी की आउसर समीच्छा एट पॉइंट टू हाउट 70% है फिल्म कंपेनियन की अनपमा चोपड़ा ने इतिहास के अमर चित्र कथा कामिक्स से अलग इतिहास की एक अप्रकासिक डिटेलिंग को उले किया जिसने इतिहासिक चस्में राष्टरवाद और अत्पूर्तत को मिस्रित किया कहानी साउंड डिफेग बेस भूसा और ब कोशिश की गई दाहिंदुस्टान टाइम्स की समीच्छा में याक सांदार काम बताया गया जिसमें असाधार बेक्तिकर परदर्शन एक मनोरम कहानी और उत्करश्ट बीद्यों परभाव थे दाहिंदू की नमरता जोसी ने कहा कि फिल्म अच्छी तरह से सुरू हुई है बीच में लहरा रही है लेकिन अंद में सांदार वापसी कर जाती है एक काथरिन और एंडर लाइन भीड पहुंचती है दामिंड के ओदे भाटिया ने इसे एक मोर्खता पोड कार्टून इतिहास बताया जिसने प्रिंस आप पोर्श्या से अपनी भौत की उधार ली थी लेकिन फिर भी इसमें धारा प्रवाह करवाई और दिल्चस्प वेक्तिगत पर दर्संसा मिल थे औरोमे पर पलोमी दास ने तनहा जी को एक मज़ेदार हाइप पर नेशनलिस्टिक एक्षन थिलर के रूप में नोट किया जिसने एक यूनी आया मी संसोधनवादी इतिहास और प्रिसक्रद इसलामा फोबिया को सुद्ध किया एंडी टीबी के सिब्बल चिड़जी ने इसे एतिहासिक रूप से अमानवी कार्य बताया जो कि एक भगवाकरत हिंदो मुस्लिम बाइनिरी के चितर में किसी भी और सभी बार्यक्यों को इस्तरी करता है हाला कि उन्हो के समर्ग भगरो करण को पूरा करते विए इसे एहनकारी धर्म राष्टवादी परचार द्वरा इसे बहुत ही कम पसंद किया गया था इंडियन एक्सप्रेस के ओपर सुब्रा गुपता ने या उले किया कि सरसरी भद्धी भद्धी गालियां प्यस की गई थी जिसमें मर राजियो मसंद ने इसे एक संदिक रूप से कालपनिक कालपनिक काम के रूम में उले किया जिसे हाइपर निसले स्टिक चलवाई की अपील की लेकिन इसमें मजबूत फिल्मोगराफी अंतिकी युद्ध के दरस और सांदार बेक्टिगत परदरसन थे दा कुएंट के इच हैसिश रुटिकता और समस्या ग्रस्त उप ग्रहों के साथ हमनी प्यापक सुतंतुता के बावजूद इसे मजबूत बेक्टिगत परदरसन के साथ है अगरी ने तरहिं ते जिसली पिल्म का उले किया आज हम बात करेंगे ताना जी के बारे में ताना जी जिनका पूरा नाम था ताना जी मालू सरे वो इमराठा समराज के मराठा सेना में सुबेदार सरदार थे वो छटपस सिवाजी महराज के साथ मराठा समराज हिंदी सुराजस थापना के लिए सुबेदार के रूम में का पहा जाता था ताना जी छटपस सिवाजी महराज के बच्पन के मित्र थे वोई बच्पन में एक साथ खेले थे ताना जी 1670 इसबी में सिंगड की लडाई में अपनी महत्पूर भूमका के लिए जाने जाते हैं इन्होंने कुंडाडा किला को वापस पाने के लिए अपनी ज बेटे रायबा की उन दिनों सुव्यदार ताना के बेटे रायबा के बिवाह की तेयारिया चल रही ठी उसी वक ताना जी siwadji महराज के घर अपने बेटे की सादी का अमंत्रण लेकर पहुंचे तब उन्हें पता चला कि छटप सिवाजी महराज कुंधाड़ा पर चड़ाई करने वाले हैं तब ताना जी ने कहा कि मैं कुंधाड़ा जीत कर लाओंगा कुछ इत्यासकारों का मानना है कि एक दिन सिवाजी महराज की माँ जीजा भाई अपने महर की खड़की के सामने बैठी अपने बाल खीज रही थी तब ही उन्होंने कुंधाड़ा पर लहराता हुआ मुगल का ज्छंडा देखा और वे काप ही दुखी हुई इसी दोरान उन्होंने अपने बेटे सिवाजी महराज को एक संदेशा भीजवाया और कहा कि जितनी चल्दी हो सके ओ मुझसे आके मिले जब संदेशा सिवाजी के पास पहुचा तो ये कुछ ही देर में अपनी मा के पास मिलने पहुच गए और अपनी मा जीजा भाई से पूछा की क्या बात है तो उनकी मा ने कुंधाड़ा किला को वापस पाने की बात कही इस पर सिवाजी महराज भी बहुत दुखी हुए उन्होंने कहा कि कुंधाड़ा जितना अब आसान नहीं है क्योंकि वहाँ पर मुगलो द्वारा पाँच हजार सानिक तैनात किये गए हैं और वहाँ की सुरच्छा बहुत कड़ी है तब जीजा भाई ने सिवा जी महराज से कुंधाड़ा को जीतने की जित की कुछ इतिहास कारों का मानना है कि जब जीजा भाई जी को सच्पस साहु जी महराज ने कुंधाड़ा किला जीतना नामुंकिन बताया तो वह अत्यादिक कुरोधित हो गई और कहा कि अगर कुंधाड़ा किला वापस नहीं लाए तो वह उनको सराब दे देंगी और उनका सारा समराज नश्ट हो जाएगा इस पर सिवाजी महराज को अपने दोस्त ताना जी की याद आती है और वह ताना जी मालुसरे को संदेशा देकर बुलाते हैं जब ताना जी सिवाजी के यहां पहुँचते हैं उनकी हिमत नहीं होती है कि वे ताना जी से कह सके कि कुंधाड़ा पर आकरमड करो क्योंकि कुंधाड़ा जीतना बहुत ही मुश्किल हो गया था आज तक जितने भी लोगों को आकरमड के लिए भेजा गया था उन में से कोई भी वापस नहीं आया था सिवा जी महराज ने ताना जी से कहा कि आपको मेरी माने बुलाया है वो यह सुनकर काफी खुस हुए और तुरंत मा जीजा भाई के पास पहुँचे तब जीजा भाई ने इन्हे कुंधाडा को वापस लाने की बात कही ताना जी अपने बेटे के विवा जैसे काम को छोड़ कर कुंधाडा पर आकरमण के लिए चले गए चत्रपती साहुजी महराज के सेना में कई सलदाल थे परन सिवा जी महराज ने कुंधाडा के लिए ताना जी को चुना था लेकिन ताना जी मारे गए जब सिवाजी महाराज ने यह समाचार सुना तो वे बहुत दुखी हुए और उनके मुह से निकल पड़ा गढ़ आला पड़ सिंगेला जिसका मतलब होता है कि किला तो हमने जीत लिया पर अपना सेर खो दिया ताना जी की मुर्थि के बाद कई दिनों तक सिवाजी महाराज उनकी याद में रोते रहे और उन्हेंने कुंधड़ा के लिए का नाम बदल कर सिंगगड़ का किला नाम रख दिया ताना जी महराज का जनम सत्री स्थापती में महराष्ट के फूंकर प्रांथ में महाड के पास उमर्थे में हुआ था वोई बच्पन से छटबस सिवा जी महराज के साथ ही थे ताना जी राव सिवा जी के साथ हा लड़ाई में जाते थे ताना जी को तलवार बाजी और लड़ाई करने का बहुत सोग था यही कारण था क्योंए सिवा जी के सबसे अच्छे दोस्त थे ताना जी मालुसरे जब कुंधाड़ा किला को जीतने के लिए गये थे तो यह अपने साथ उनके भाई सूर्या जी मालुसरे और अपने मामा सिलार मामा को साथ लेकर गये थे वह पुरे 342 सैनिक लेकर गये थे ताना जी मालुसरे सरीर से हट्टे कटे और सक्टी पोड़ थे कुंधाडा किला एक बहुत ही मातपूर अस्थान पर इस्तित था या जमीन से बहुत उचे पहाडों पर बना हुआ था इसकी उचाई समुद्र तल से 44 सुफिट की उचाई पर इस्तित है जिससे की यह राजनितिक कारडों से भी काफी मातपूर था आज की समय में या पुड़े से लगभग 30 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है या किला जीतना सिवा जी माहराज के समराज के लिए बहुत ही मातपूर था कुंधाडा पर आकरमण के लिए ताना जी अपने सेनी के साथ एक यसोनती नाम की पालतु गुह ले गये थे जो की एक बड़ी चिपकली जैसी होती है इसे अलग-लग राज्यों में अलग-लग नामों से पुकारा जाता है या चिपकली आकार में लग-भग 5 फिटकी थी और या बड़ी चिपकली आसानी से दिवार पर चड़ सकती है और खड़ी चट्टानों पर भी चड़ सकती है इतना ही नहीं या अपने साथ कई लोगों का वजन भी संभाल सकती है ताना जी और उनके सेनकों की टुकडी रात के घने अंधेरे में पस्यमी भाग जहां पर उचे पहाड़ों की खड़ी चड़ाई थी वहां पहुँचे का पहरा कम होता था और वहां पर ज्यादा सेनक तैनाथ नहीं थे कहा जाता है कि ताना जी मालू सिरे बहुत ही चालाग थे सिंगड की चड़ाई से पहले वह कंधड़ा किले में पहुँच गए थे और जासूसी करने लगे थे और उन्होंने कंधड़ा की किले के बारे में सभी मारगो को अपता लगाय था उस समय उस किले का रच्चक उदैभान था उधेभान पहले राजपूत था और बाद में मुसल्मान बन गया था वह बहुत ही खतरनाक था कहा जाता है कि वो एक दिन में एक गाय तक खा जाता था ताना जी उनके गड़ पर ही जासूसी करते रहें और उन्हें पता चला कि वहाँ पर बहुत बड़ा फंसन होने वाला है ताना जी कुंधाड़ा पर चढ़ाई के लिए वही समारोह वाली राज चुनी उस राज सभी मुगल सैनिक भी सराब और अफिम के नसे में धुद थे उधेभान भी उसी नसे में धुद था ताना जी और उनके सैनिक छिपकली की मदस से किले पर चढ़ाई करने लगे और कुंधाड़ा पर तेनाद मुगल सैनिको को चुपके से मारने लगे और फिर कुंधाड़ा का कल्यार दरवाजा खोलने के बाद और भी सैनिको पर हमला बोल दिया जब ये बात उदेभान को पता चली तो उसके सैनिको पर हमला हुआ है तो वह उस वक्त सराब और अफिम के नसे में धुद था और अपनी रानियों के साथ बिस्तर पर था उसने अपने सेनापती को लटने के लिए भेजा उसका सेनापती भी अपनी बेगमों के साथ बिस्तर पर ही था कहा जाता है कि जब वह लड़ाई करने के लिए गया तो उसने अपनी सभी बेगमों को मार डाला था ताकि उसके मरने के बाद कोई दूसरा उनके साथ संबंध ना बना सके वो अपनी सारी बीबियों को मारने के बाद उनका खोन अपने माथे पर लगाया और ताना जी से लड़ने चल दिया वो भी बहुत ताकदवर था वो भी हर दिन कई किलो गाय का मांस खा जाता था ताना जी ने उसके सर से लेकर उसके नाभी तक उसके दो हिस्सों में अपनी तलवार से बीच से चीर दिया यह जानने के बाद भी उध्यपान लड़ाई करने के लिए बाहर नहीं आया और उसने अपने बारा पुत्रों को लड़ने के लिए भेजा लेकिन ताना जी ने उसके बारा पुत्रों को 24 टुकडों में कार दिया या सुनकर उधैबान बहुत ही गुस्से में हो गया और वह अपने हाथी को बहुत सारी अपने मिला कर ताना जी के पीछे छोड़ दिया कहा जाता है कि उधैबान का यहाथी बहुत ही कुरूर था और या पहले भी कई लोगों की जान ले चुका था वह इस हाथी को अकसर युद्ध में प्रियोग किया करता था ताना जी ने उस हाथी की सून काट कर उसे भी खतम कर दिया अब उधैबान अपनी सारी रानियों को मार कर ताना जी पर तूट पड़ा और दोनों के बीच गमासान युद्ध हुआ इसी बीच ताना जी का एक हाथ कट गया और वे गंभी रूप से घायल हो गए लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और अपने पगड़ी से अपने उस हाथ को बांद कर दोबारा उधैबान से लड़ने लगे इस लड़ाई के दोरान उधैबान भी काफी घायल हो चुका था तब ही उसी वक्त सिवा जी महराज की फाज वहां पहुँच गई और उन्हेंने उधैबान को मार गिराया और किला को जीत लिया कुछ इतियासकारों का मानना है कि उधैबान को ताना जी ने ही मारा था लेकिन कुछ इतियासकारों का मानना है कि उधैबान को ताना के मामा सुलार मामा ने उसका कला गोण दिया था नाना जी बहुत खायल हो गए थे और उनकी मरत्य हो गई थी यह समाचार जब सिवा जी महराद ने सुना तो एक किला पर पहुँचे वहाँ पर सारे सैनिक सिवा जी को घेर लिए और जीत की बधाई देने लगे परंसिवा जी ने सब को सांध किया और जसन मनाने से रोग दिया उन्हेंने कहा किला तो जीत लिया पर मैंने अपना सेर खो दिया इसके बाद इस किले का नाम बदल कर जिंगड का किला नाम रख दिया गया और पुडे नगर के वाक ग्याडी नामक भाक का नाम बदल कर नर्बीर ताना जी वाडी कर दिया गया इसके बाद ताना जी की कई मुर्तिया और इसमारक भी बनाये गए ताना जी दा अंसंग वारियर ताना जी के जीवन पर आधारित फिल्म है जिसे ओम रहुत ने डायरेक्ट किया है और इसमें अजेदोगन, काजोल और सैफली खान में लीड रोल में है ये फिल्म टी सिरीज और अजेदोगन फिल्म्स के तहद रिलीज की गई थी इस फिल्म की कहानी कॉंडाला के लिए को जीतने की कहानी है इस फिल्म में मुजिक दिया था संदीब सिरोडगर ने इस फिल्म की डारेक्टर ओम रहुत ने अपने निर्देशन की सुरुआत फिल्म लोकमान एक यूग पुरुस से की थी जो की 2015 में आई थी इस फिल्म को काफी सराहा गय था फिर इस फिल्म की लोक्रिता और मांग को कारड इसे महराठी में भी डब किया गया इसमें ओम रहुत इस वक्त की सबसे बड़ी फिल्म आदपुरुस कर काम कर रहे हैं ताना जी की सुटिंग 25 सितंबर 2018 में सुरू हुई थी और मई 2019 के भीतर पुई हो गई थी इस फिल्म की सुटिंग जैदातर मुंबई सहर में हुई थी और कुछ सेन की सुटिंग पुड़े में की गई थी इस फिल्म की सिनोवेटोग्राफी और इडिटिंग कीको नकरा और धरमेंदर सर्मा के द्वारा की गई थी और साउंड ट्रैक अलबम अजे अतुल द्वारा लिखा गया था इस फिल्म का म्यूजिक टी सिरीज द्वारा जारी किया गया था तनहाजी को भारत में 3D में 10 जनुवरी 2020 को रिलीज किया गया था फिल्म को काफी पसंद किया गया था खास कर अजे दोगन और सैपली खान को अलोचात्मक परसंद सा मिली थी इस फिल्म का एक्षन, बी अफेक्स और म्यूजिक को काफी पसंद किया गया था इस फिल्म ने पूरी दुनिया में 3.6-7 बिलियन रुपे की कमाई की थी और बॉक्स आफिस पर ब्लॉक बास्टर साबित हुई थी इस तरह से 2020 की सबसे ज़्यदा कमाई करने वाली फिल्म बन गई थी फिल्म को अठारवे गोल्डन ग्लोब आवार्ड में दिखाई जाने वाली सब्स्रेट बिदेशी फिल्म में से एक चुना गया था और शटवे राष्टी फिल्म प्रुषकारों में इस फिल्म जे संपूर इंटरेटेनिंग और सबसे ज़्यदा पसंद की जाने वाली और सबसेट अबनेता अज़ेदोगन को प्रुषकार और सबसेट पुसाग डिजाइन के प्रुषकार जीते थे शटवे फिल्म प्रुषकारों में ताना जी को सबसेट फिल्म और सबसेट अबनेता अज़ेदोगन सहिद त्यारा नमंकन प्राप्त ही थे और सबसेट निल्देशक अमराउत और सबसेट साहिक अबनेता सैफली खान सहिद चार प्रुषकार जीते थे अब जानते हैं इस फिल्म की कहानी के बारे में इस फिल्म की सिरुवाद 1647 में होती है जहां हमें दिखाय जाता है कि ताना जी के पिता ताना जी को तलवार बाजी सिखा रहे होते हैं फिर उम्रत में मुगलो का हमला होता है और ताना जी के पिता की मृति हो जाती है ताना जी के पिता उन्हें वसीहत में कर्ज देने की बात कहते हैं फिर अगले सीन में सत्रा साल बीच चुके हैं और वक्त है सोला सो चौशट का अब ताना जी बड़े हो चुके हैं और अब ताना जी छटपस सिवा जी महराज की मराठा सेना के परमुक सुवेदार बन जाते हैं और मराठा सेना में घुसपैट करने वाली मुगल सेना पर हमला करते हैं और सभी को मार देते हैं अब 1665 में मुगल समराट और अंग्जेब अपने सबसे भरोसे मन जरलों में से एक अंबर की राज़त चेसिंग को सिवा जी को पकड़ने के लिए भेजते हैं जो कि धक्कन के पठार में उसके हो रहे बिस्तार में रुकार्ड पैदा कर रहे हैं फिर कुरंदर की लड़ाई में सिवा जी को अपने 23 किलों के साथ कबजा कर लिया जाता है और सिवा जी को बंदी बना लिया जाता है बाद में मुगल सिनपती बेसक खान सिवा जी महराज की मा जीजा भाई का अपमान करते हुए सिवा जी का महतपूर किला कुंधाना पर कब आए जाता है अब पान साल बीच चुके हैं 1670 इसबी का वक्त है सिवा जी को उनके एक जासूस द्वारा पता चलता है कि औरंग जेब अपने राजपूर सेना पती उदेभान को कुंधाडा से सिवा जी के समराज पर हमला करने के लिए भेजता है तब सिवा जी ताना जी के कुंधाडा पर हमला करने के बारे में सुचते हैं लेकिन उसमे ताना जी के बेटे राइबा की साधी की तैयारिया चल रही थी इसलिए वे ताना जी को इस मिसन पर नहीं भेजना चाहते थे इसी बीच हमें दिखाया जाता है कि ताना जी अपने परिवार के साथ होली मना रहे होते हैं और सारे मराठा युद्ध की तैयारी में लग जाते हैं सिवा जी अपने सभी सिनापतियों से इस युद्ध के बारे में ताना जी से ना बताने की बात कहते हैं राइबा की साधी के लिए जब ताना जी सिवा जी महराज के गढ़ जाते हैं तो उन्हें पता चलता है कि यहां पर युद्ध की तैयारिया चल रही है जब वह सिवा जी से इसके बारे में पोछते हैं तो वे मना कर देते हैं और कहते हैं कि कोई तैयारी नहीं हो रही है लेकिन सिवा जी का एक सच्छम सेनापती चंदर जी पसल तो कि सिवा जी को बरवाद करना चाहता है वह ताना जी को इस गुप्त योजना के बारे में बता देता है फिर ताना जी सिवा जी और उसकी माता ज योजना बनाते हैं लेकिन एक धोखेबाज मराठा इसके बारे में मुगल सिनापती उद्यभान को बता देता है ये धोखेबाज मराठा वही होता है जिसने सिवा जी का गुप्द भियान ताना जी को बताया था यहां काम सिवा जी के सिनापती पिसल के दोरा किया जाता है व और फिर शिवा जी को बरबाद करके अपना हाथ उदेभान से मिलाना चाहता है। और वहाँ पर एक मराठो को उसकी छोटी सी भूल के लिए मार देता है जो कि उसके गढ़ की रख्वाली कर रहा होता है तब ताना जी उसी मराठो bye को लेकर मराठो के गाउं पहुंचता है और उद्यभान के खिलाफ लड़ने को कहता है जिससे वह उन मराठाओं के साथ कुंधाड़ा पर सिवरात्री समारों में चला जाता है जहां वह मराठों को धोखा देने वाले चूलिया को मार देता है यह देखकर उद्यभान ताना जी को कैद कर लेत है ताना जी चोर द्वार के द्वारा वहां से बाहर निकल जाते हैं और अपने घर उम्रत पहुंच जाते हैं और वहां अगले युद्ध के बारे में बताते हैं उधर ताना जी के बेटे के बिवाह वाले भी बिवाह के लिए परेसान कर रहे होते हैं ताना जी अपनी पत उच्छा में तैनाथ थे और उसी वक्त जगज सिंग एक संदेशा लेकर उदेभान के पास आता है वह कहता है कि उसकी बहन कमला देवी उससे साधी करने के लिए मान गई है इस पर सभी लोग साधी की तैयारियों में लग जाते हैं और उधरताना जी किले पर हमला करने के तै चलता है तो वह अपनी तोप जिसका नाम नागिन होता है उसे राजगर पर निसाना लगाता है और तोप के पलीते में आग लगा देता है या देखकर ताना जी घोड़े पर चड़कर अपनी तलवार से उस जलते हुए पलीते को काट देता है और तोप का हमला होने से रु झाला पर लहरा देते हैं और किसर्य जोनठा को ड़ाड़ा पर लहरा देते हैं । इसी बीज सिवा जी महराज और उनकी सेना भी वहां पर पहुंझ जाती है और वो जब ताना जी को देखते हैं दूहां होने लगते हैं और उनके मुह से निकल जाता है गढण आला पढ़ सिंगेला जिसका मतलब होता है कि गढ़ तो हमने जीती लिया लेकिन अपना सेड़ खोदिया इसके बाद सिवाजी खुद अपने हाथों से ताना जी के बेटे राइबा की साधी कराते हैं इसके बाद ताना जी की पत्नी अपने कमरे में चली जाती है और बंद दर्वाजों के पीछे दुलहन के रूम में सचकर ताना जी का इंतिजार करने लगती है औरंग जेब का देच्छड भारत पर सासन करने का सपना सपना ही रह जाता है अब आए जानते हैं इस मूबी के कुछ फायक्स के बारे में अजे दोगन अपनी फिल्म सिवाए के बाद सरदार बैटल आप सारा गड़ी फिल्म बनाना चाहते थे जो की 21, सिखो और 10,000 अपकानों के बेज सारा गड़ी पर आधारी थी लेकिन अगले साल दिवाली पर केसरी फिल्म का एलान हुआ तब जेदोगन ने फिल्म को ना बनाने का फैंसला किया और इसे रद्द कर दिया इसी बीच अजेदोगन ने निर्देशक ओमराउत के साथ ताना जी मालुसरे के जीवन पर फिल्म बनाने का फैंसला किया जिसका नाम रखा गया ताना जीदा अंसंग वारियर ताना जी का पहला लुग पीश चुले 2017 को जारी किया गया था और प्री प्रोडक्शन का काम अगले दिन सुरू कर दिया गया था फिर अजेदोगन ने 6-8 महिनों तक इस फिल्म के भारी बेफैक्स पर काम किया और फिल्म को 3D में बनाने की घोशड़ा की 2 अगस 2018 में टी स्रीज के मालिक भुशड कुमार ने अजेदोगन की प्रोडक्शन कंपनी के साथ मिलकर इस फिल्म को बनाने की घोशड़ा की फिर मार्च 2019 में फिल्म का नाम बदल कर तनहा जिदा अंसंग वारियर रख दिया गया फिर इसमें काजोल और सैफली खान को सिलक्ट किया गया सैफली खान को उदे भान के लिए लिया गया था इसके लिए सैफली खान ने तलवार बाजी और घुड़ सवारी भी सी की थी इसके पहले अजेदोगन और सैफली खान एक साथ ओमकारा फिल्म में काम कर चुके थे जो कि 2004 में आई थी ताना जी को मुंबई की फिल्म सिटी में सूट गिया गया था संधन घाटी जैसे शट बनाने के लिए 300 फिट लंबा शट बना गया था अब बात करते हैं इसके संगीत के बारे में इस फिल्म का म्यूजिक अजे अतुल सचेट परंपरा, मेहुल ब्यास और परसंजीत को संभी दोरा दिया गया था इस फिल्म में कुल चार गाने थे जिनके बौल हैं संकरारे संकरा, माय भवानी, घमंडगर, तिनक तिनक जिसे गाया था मेहोल ब्यास, सुक्वेंदर सिंग और सिर्या घोसाल, सचे टंडन और प्रंपरा ठाकुर और हर्सदीप का औरने अब आई ये बात करते हैं इसके बॉक्स आफिस के बारे में अठारा माच दोजार बीश के अनुसार फिल्म ने भारत में 302 करोड रुपे की कमाई की तो था भी दोसों में 54 करोड रुपे कमाई इस फिल्म ने दुनिया भर में 407 करोड रुपे कमाई थे और बाक्स आफिस पर एक बड़ी सफल फिल्म साबित हुई थी इस प्रकार 2020 किया सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई थी फिल्म को 78 गोल्टन गलोब आवार्ड्स में परदरसित होने वाली सर्प सेर्श बिदेशी फिल्म के रूम में चुना गया था अब आई जानते हैं इस फिल्म के रेवियू के बारे में ये फिल्म काफी अच्छी थी सारे के टिक्स ने इस फिल्म की काफी परसंसा की थी खासकर परसंसा इसके बेफेक्स को मिली थी साथ ही अज़े दोगन की एक्टिंग भी ला जवाब है सैफली खान भी अपने रोल में चाशते हैं और वो भी अजेदोगन से कम नहीं लगते हैं काजोल अपनी जिगह पर ठीक ठाक रही उन्हें ज़्यदा तरसीन नहीं दिये गए बाकी भी एक्टर्स का काम इसमें अच्छा है अजेदोगन ने ताना जी की भूम का बहुत ही अच्छे से निभाई है अजेदोगन ने भी इस फिल्म का डायरेक्शन किया है अजेदोगन वैसे भी एक मंजे हुए अक लाकार हैं तो उनकी एक्टिंग पर कोई भी सक नहीं किया जा सकता आपको एक फिल्म जरा भी बोर नहीं होने देती पहला हाप भी इसमें मजबूत है और दूसरा हाप भी ये फिल्म मुआकी में एक लाजवाब फिल्म है आपको एक बार जरूर देखनी चाहिए साथ ही और भी क्रिटिक्स ने इसके अच्छे रिव्यू दिये थे रिव्यू अग्रिवेटर वेबसाइड राटन टोमाटोज पर ताना जीगी ओसर समीच्छा 8.2 हाउट आप 10 की ओसरेटिंग के साथ 10 समीच्छाओं के आधार पर 70% है फिल्म कंपेनियन की अनपमा चोपड़ा ने इतिहास के अमर चित्र कथा कामिक्स से अलग इतिहास की एक अप्रकासिक डिटेलिंग को उले किया जिसने इतिहासिक चस्मे राष्टरवाद और अत्पुर्तत को मिसिल्थ किया कहानी, साउंड इफेग, बेस भूसा और बेक्तिगत परदर्शन की विशेश रूप से परसंसा की गई राहुल दिसाही ने इसे एक चाला काम बताया जो एक ब्यापक भागवा करड़ द्वारा विवाहित था जिसे भारत में राजनीतिक माहौल का फाइदा उठाने की कोशिश की गई दा हिंदुस्टान टाइम्स की समीच्छा में याक सांदार काम बताया गया जिसमें असाधार बेक्तिगत परदर्शन एक मनोरम कहानी और उतकरश बीदियों परभाव थे दा हिंदु की नमरता जोशी ने कहा की फिल्म अच्ची तरह से सुरू हुई है बीच में लहरा रही है लेकिन अंद में सांदार वापसी कर जाती है एक काथरिन और एंडरा लाइन भीड पहुंचती है दा मिंड के होदे भाटिया ने इसे एक मोर्खता पोर्ड कार्टून इतिहास बताया जिसने प्रिंस आप पोरिस्या से अपनी भावत की उधार ली थी लेकिन फिर भी इसमें धारा परवाह करवाई और दिल्चस बेक्तिगत पर दरसंसा मिल थे औरोमे पर पलोमी दास ने तनहाजी को एक मज़ेदार हाइप पर नेशनलिस्टिक एक्षन थिलर के रूप में नोट किया जिसने एक यूनी आया मी संसो धनवादी इतिहास और प्रिसक्रद इसलामा फोबिया को सुद्ध किया एंडी टीबी के सिब्बल चिटड़ जी ने इसे एतिहासिक रूप से अमानवी कारी बताया जो कि एक भगवाकरत हिंदो मुस्लिम बाइनिरी के चित्तर में किसी भी और सभी बार्यक्यों को इस्तरी करता है हाला कि उन्होंने समर्ग उतपादन को और सक्तिसाली बेक्तिगत पर दरसन दोरा समर्थित होने का उल्ले किया तानुल ठाकुर ने इसे एक ऐसी करत के रूम में उल्ले किया जिसमें उतकर सिनोमेटोग्राफी थी लेकिन भारत के समर्ग भगरो करण को पूरा कलते विए इसे एहनकारी धर्म राष्टवादी परचाद दोरा इसे बहुत ही कम पसंद किया गया था इंडियन एक्सप्रेस के ओपर सुब्रा गुप्ता ने या उल्ले किया कि सरसरी भद्धी भद्धी कालियां प्यस की गए थी जिसमें मराठा सोर की अधिशक्त पूर्स दास्ता को एक हिंदू उसा के साथ शित्रित किया गया था डेटिप के सुकनिया वर्मा ने कहा कि या भगवा सुब्रत के लड़ाई के साथ इतिहास की एक औराणिक वापसी है ब्यक्तिगत परदर्सन और युद्ध के दरस्ट की कुरियोग्राफी की परसंसा की गई राजियो मसंद ने इसे एक संदिक रूप से कालपनिक कालपनिक काम के रूम में उल्ले किया जिसे हाइपर निसले स्टिक चलवाई की अपील की लेकिन इसमें मजबूत फिल्मोग्राफी अंतिक युद्ध के दरस और सांदार प्यक्तिगत परदर्सन थे दाकुएंट के इस्टूटी घोस ने इतिहासे श्रटिकता और समस्या ग्रेस्ट उप ग्रहों के साथ हमनी प्यापक सुतंतुता के बावजूद इसे मजबूत फिल्गत परदर्सन के साथ है अगरी ने तरहिन ते जजवी फिल्म का उल्ले किया आज हम बात करेंगे ताना जी के बारे में ताना जी जिनका पूरा नाम था ताना जी मालो सरे वो इमराठा समराज के मराठा सेना में सुबेदार सरदार थे वो च्छतपस सिवाजी महराज के साथ मराठा समराज हिंदी सुराजस थापना के लिए सुबेदार के रूम में काम करते थे सुबेदार जिसे किलेदार भी कहा जाता था तानाजी च्छतपस सिवाजी महराज के बचपन के मित्र थे वो ये बच्पन में एक साथ खेले थे तानाजी 1670 पी में सिंगर की लड़ाई में अपनी महत्पूर भूमका के लिए जाने जाते हैं इन्होंने कुंडाडा किला को वापस पाने के लिए अपनी जान तक कवा दी थी तानाजी ने कुंडाडा किला के लिए अपने बेटे की साधी तकोट डाल दिया था और कहा कि पहले कुंडाडा की साधी होगी और बाद में उनके बेटे राइबा की उन दिनों सुवेदार ताना के बेटे राइबा के बिवाह की तियारिया चल रही थी उसी वक्त ताना जी सिवाजी महराज के घर अपने बेटे की साधी का अमंतरण लेकर पहुँचे तब उन्हें पता चला कि छट पर सिवाजी महराज कुंधारा पर चड़ाई करने वाले हैं तब ताना जी ने कहा कि मैं कुंधारा जीत कर लाँगा कुछ इत्यासकारों का मानना है कि एक दिन सिवाजी महराज की माँ जीजा भाई अपने महर की खेड़की के सामने बैठी अपने बाल खीज रही थी तब ही उन्होंने कुंधारा पर लहराता हुआ मुगल का ज्छंडा देखा और वे काप ही दुखी हुई इसी दोरान उन्होंने अपने बेटे सिवाजी महराज को एक संदेशा भीजवाया और कहा कि जितनी चल्दी हो सके ओ मुझसे आके मिले जब संदेशा सिवाजी के पास पहुचा तो एक कुछ ही देर में अपनी मा के पास मिलने पहुच गए और अपनी मा जीजा भाई से पूछा की क्या बात है तो उनकी मा ने कुंधाड़ा किला को वापस पाने की बात कही इस पर सिवाजी महराज भी बहुत दुखी हुए उन्होंने कहा कि कुंधाड़ा जीतना अब आसान नहीं है क्योंकि वहाँ पर मुगलो द्वारा पाँच हजार से निकतैनात किये गए हैं और वहाँ की सुरच्छा बहुत कड़ी है तब जीजा भाई ने सिवा जी महराज से कुंधाड़ो को जीतने की जित की कुछ इतिहास कारों का मानना है कि जब जीजा भाई जी को सच्पस साहुजी महराज ने कुंधाड़ा किला जीतना नामुंकिन बताया तो वह अत्याधिक कुरोधित हो गई और कहा कि अगर कुंधाड़ा किला वापस नहीं लाए तो वह उनको सराब दे देंगी और उनका सारा समराज नश्ट हो जाएगा इस पर सिवाजी महराज को अपने दोस्त ताना जी की याद आती है और वे ताना जी मालूसरे को संदेशा देकर बुलाते हैं जब ताना जी सिवाजी के यहां पहुँचते हैं तो उनकी हिम्मत नहीं होती है कि वे ताना जी से कह सके कि कुंधाड़ा पर आकरमड करो तो कि कुंधाड़ा जीतना बहुत ही मुश्किल हो गया था आज तक जितने भी लोगों को आकरमड के लिए भेजा गया था उनमें से कोई भी वापस नहीं आया था सिवा जी महराज ने ताना जी से कहा कि आपको मेरी माने बुलाया है वो यह सुनकर काफी खुस हुए और तुरंत मा जीजा भाई के पास पहुँचे तब जीजा भाई ने इन्हे कुंधाड़ा को वापस लाने की बात कही ताना जी अपने बेटे के बिवाह जैसे काम को छोड़ कर कुंधाड़ा पर आकर्मण के लिए चले गए 37 साहु जी महराज की सेना में कई सरदार थे परन सिवा जी महराज ने कुंधाड़ा के लिए ताना जी को चुना था लेकिन ताना जी मारे गए जब सिवाजी महाराज ने यह समाचार सुना तो यह बहुत दुखी हुए और उनके मुह से निकल पड़ा गढ़ आला पड़ सिंगेला जिसका मतलब होता है कि किला तो हमने जीत लिया पर अपना सेर खो दिया ताना जी की मरतियों के बाद कई दिनों तक सिवाजी महाराज उनकी याद में रोते रहे और उन्हेंने कुंड़ा के लिए का नाम बदल कर सिंगड़ का किला नाम रख दिया ताना जी महराज का जनम सत्री स्ताबदी में महराष्ट के कौंकर प्रांत में महाड के पास उमर्थे में हुआ था वो ये बच्पन से च्छटबस सिवा जी महराज के साथ ही थे ताना जी राव सिवा जी के साथ हा लडाई में जाते थे ताना जी को तलवार बाजी और लड़ाई करने का बहुत सोग था यही कारण था क्योए सिवा जी के सबसे अच्छे दोस्त थे ताना जी मालुसरे जब कुंधाडा किला को जितने के लिए गये थे तो यह अपने साथ उनके भाई सूरिया जी मालुसरे और अपने मामा सिलार मामा को साथ लेकर गए थे वह पुरे 342 सैनिक लेकर गए थे ताना जी मालुसरे सरीर से हट्टे कटे और सक्टी पोड़ थे कुंधाडा किला एक बहुत ही मातपूर अस्थान पर इस्थित था यह जमीन से बहुत उचे पहाडों पर बना हुआ था इसकी उचाई समुद्र तल से 44 सोफिट की उचाई पर इस्थित है जिससे कि यह राजनितिक कारडों से भी काफी मातपूर था आज की समय में या पुड़े से लगभग 30 किलोमेटर की दूरी पर इस्थित है यह किला जीतना सिवा जी माहराज के समराज के लिए बहुत ही मातपूर था कुंधाडा पर आकरमण के लिए ताना जी अपने सैनिक के साथ एक यसोनती नाम की पालतु गोह ले गये थे चड़ाज के लिए आसानी से दिवार पर चड़ सकती है और खड़ी चटानों पर भी चड़ सकती है इतना ही नहीं यह अपने साथ कई लोगों का वजन भी संभाल सकती है ताना जी और उनके सैनको के टुकडी रात के घने अंधेरे में पच्चमी भाग जहां पर उचे पहाड़ों के खड़ी चड़ाई थी वहां पहुँचे और अपनी यस्वन्ति यानी बड़ी चिपकिली की कमर में रस्टी बांधी और उसके सहारे कुंधाडा किले पर चड़ाई करने लगे कुंधाडा किले के पच्समी भाग में पहाड़ी होने के कारण वहाँ पर मुगलो का पहरा कम होता था और वहाँ पर जदा सेनिक तैनात नहीं थे कहा जाता है कि तानाजी मालूसरे बहुत ही चालाग थे सिंगड की चड़ाई से पहले वो कुंधाडा किले में पहुँच गए थे और जासूसी करने लगे थे और उन्होंने कुंधाडा की किले के बारे में सभी मारगो को पता लगाया था उस समय उस किले का रच्चक उद्यभान था उद्यभान पहले रास्पूद था और बाद में मुसल्मान बन गया था वो बहुत एक खतरनाक था कहा जाता है कि वो एक दिन में एक गाय तक खा जाता था ताना जी उनके गड़ पर ही जासूसी करते रहें और उन्हें पता चला की वहाँ पर बहुत बड़ा फंसन होने वाला है ताना जी कुंधाड़ा पर चढ़ाई के लिए मुई समारूख वाली रात चुनी उस रास सभी मुगल सैनिक भी सराब और अपनिम के नसे में धुद थे उद्यभान भी उसी नसे में धुद था ताना जी और उनके सैनिक छिपकली की मदस से किले पाच्छढ़ा ही करने लगे और कुंधाड़ा पर तेनाथ मुगल सैनको को चुपके से मारने लगे और फिर कुंधाड़ा का कल्याड دروازा खोलने के बाद और भी सैनको पर हमला बोल दिया जब ये बात उदेभान को पता चली तो उसके सेनकों पर हमला हुआ है तो वह उस वक्त सराब और अफिम के नसे में धुद था और अपनी रानियों के साथ बिस्तर पर था उसने अपने सेनापती को लड़ने के लिए भेजा तो उसका सेनापती भी अपनी बेगमों के साथ पिस्तर पर ही था कहा जाता है कि जब वह लड़ाई करने के लिए गया तो उसने अपनी सभी बेगमों को मार डाला था ताकि उसके मरने के बाद कोई दूसरा उनके साथ संबंध نہ बना सके वो अपनी सारी बीबियों को मारने के बाद उनका खोन अपने माथे पर लगाया और ताना जी से लड़ने चल दिया वो अभी बहुत ताकतवर था वो अभी हर दिन कई किलो गाय का मांस खा जाता था तानाजी ने उसके सर से लेकर उसके नाभी तक उसके दो हिसों में अपनी तलवार से 20 से चीर दिया यह जानने के बाद भी उधह बहान लड़ाई करने के लिए बाहर नहीं आया और उसने अपने बारा पुत्रों को लड़ने के लिए भेज़ा लेकिन ताना जी ने उसके बारा पुत्रों को 24 टुकड़ों में कार दिया यह सुनकर उधैबान बहुत ही गुस्से में हो गया और वह अपने हाथी को बहुत सारी अपने मिला कर ताना जी के पीछे छोड़ दिया कहा जाता है कि उधैबान का यहाथी बहुत ही कुरूर था और यह पहले भी कई लोगों की जान ले चुका था वह इस हाथी को अकसर युद्ध में प्रियोग किया करता था ताना जी ने उस हाथी की सूड काट कर उसे भी खतम कर दिया अब उधैबान अपनी सारी रानियों को मार कर ताना जी पर तूट पड़ा और दोनों के बीच घमासान युद्ध हुआ इसी बीच ताना जी का एक हाथ कट गया और वे गंभी रूप से घायल हो गए लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और अपने पगड़ी से अपने उस हाथ को बांद कर दोबारा उधैबान से लड़ने लगे इस लड़ाई के दोरान उधैबान भी काफी घायल हो चुका था तब ही उसी वक्त सिवाज महराज की फाज वहां पहुँच गई और उन्हेंने उधैबान को मार गिराया और किला को जीत लिया कुछ इतिहासकारों का मानना है कि उधैबान को ताना जी ने ही मारा था लेकिन कुछ इतिहासकारों का मानना है कि उधैबान को ताना के मामा सुलार मामा ने उसका गला गोड़ दिया था ताना जी बहुत घायल हो गए थे और उनकी मरत्य हो गई थी किया समाचार जब सिवाजी महराद ने सुना तो एक किला पर पहुँचे वहाँ पर सारे सैनिक सिवाजी को घेर लिए और जीत की बदाई देने लगे परंसिवा जीने सब को सांध किया और जसन मनाने से रोक दिया उन्हेंने कहा किला तो जीत लिया पर मैंने अपना सेर खो दिया इसके बाद इस किले का नाम बदल कर सिंगड का किला नाम रख दिया गया और पुडे नगर के वाग ग्राडी नामक भाग का नाम बदल कर नर्बीर तानाजी वाडी कर दिया गया इसके बाद तानाजी की कई मूर्तिया और इसमारक भी बनाए गये तानाजी दा अंसंग वारियर तानाजी के जीवन पर आधरित फिलम है जिसे ओम रहुत ने डायरेक्ट किया है और इसमें अजेदोगन, काजोल और सैफली खान में लीड रोल में है ये फिल्म टी सिरीज और अजेदोगन फिल्म्स के तहद रिलीज की गई थी इस फिल्म की कहानी कॉंडाला किले को जीतने की कहानी है इस फिल्म में मुजिक दिया था संदीब सिरोड करने इस फिल्म के डायरेक्टर ओम रहुत ने अपने नेदेशन की सुरुआत फिल्म लोकमान एक यूग पुरुष से की थी जो की 2015 में आई थी इस फिल्म को काफी सराहा गया था फिर इस फिल्म की लोक्रिता और मांग कोकारड इसे महराठी में भी डब किया गया इसमें ओम रहुत इस वक्त की सबसे बड़ी फिल्म आदपुरुष कर काम कर रहे हैं ताना जी की सुटिंग 25 सितंबर 2018 में सुरू हुई थी और मई 2019 के भीतर पूरी हो गई थी इस फिल्म की सुटिंग ज्यादातर मुंबई सहर में हुई थी और कुछ सेन की सुटिंग फुड़े में की गई थी इस फिल्म की सुनोमेटोग्राफी और इडिटिंग कीको नकरा और धरमेंदर सर्मा के द्वारा की गई थी और साउंट्रेक अलबम अजे अतुल द्वारा लिखा गया था इस फिल्म का मुजिक टी सिरिज द्वारा जारी किया गया था तनहाजी को भारत में 3D में 10 जनवरी 2020 को रिलीज किया गया था फिल्म को काफी पसंद किया गया था खास कर अजे दोगन और सैफली खान को अलूचात्मक परसंद सा मिली थी इस फिल्म का एक्षन, बी अफेक्स और मुजिक को काफी पसंद किया गया था इस फिल्म ने पुरी दुनिया में 3.67 बिलियन रुपे की कमाई की थी और बॉक्स आफिस पर ब्लॉक बास्टर साबित हुई थी इस तरह से 2020 की सबसे ज़्यदा कमाई करने वाली फिल्म बन गई थी फिल्म को अठारवे गोल्डन ग्लोब आवार्ड में दिखाई जाने वाली सबशेट बिदेशी फिल्म में से एक चुना गया था और शटवे राष्टी फिल्म परिशकारों में इस फिल्म ये संपूर इंटरेटेनिंग और सबसे ज़्यदा पसंद की जाने वाली और सबसेट अबनेता अजयदोगन को परिशकार और सबसेट पुसाग डिजाइन के परिशकार जीते थे शाचटोए फिलम परिसकारों में ताना जी को सर्फषेट फिलम और सर्फषेट अबनेता अजयदयोगन सहिद 13 नमंकन पराप्त ही थे और सर्फषेट निर्देशक अमराउत और सर्फषेट साहई कवनेता सैफलीग खान सहिद 4 परिसकार जीते थे अब जानते हैं इस फिल्म की कहानी के बारे में इस फिल्म की सुरुआज 1647 में होती है जहां हमें दिखाय जाता है कि ताना जी के पिता ताना जी को तलवार बाजी सिखा रहे होते हैं फिर उम्रत में मुगलो का हमला होता है और ताना जी के पिता की मृति हो जाती है ताना जी के पिता उन्हें वसीहत में कर्ज देने की बात कहते हैं फिर अगले सीन में सत्रा साल बीच चुके हैं और वक्त है सोला सो चौशट का अब ताना जी बड़े हो चुके हैं और अब ताना जी छत पस सिवा जी महराज की मराठा सेना के परमुक सुवेदार बन जाते हैं और मराठा सेना में घुसपैट करने वाली मुगल सेना पर हमला करते हैं और सभी को मार देते हैं अब 1665 में मुगल समराट और अंग्जेब अपने सबसे भरोसे मन जरलों में से एक अंबर की राज़त जैसिंग को सिवा जी को पकड़ने के लिए भेजते हैं जो कि धक्कन के पठार में उसके हो रहे बिस्तार में रुकौर्ड पैदा कर रहे हैं फिर कुरंदर की लड़ाएं में सिवा जी को अपने 23 किलो के साथ कबजा कर लिया जाता है और सिवा जी को बंदी बना लिया जाता है बाद में मुगल सिनपती बेसक खान, सिवा जी महराज की मा जीजा भाई का अपमान करते हुए सिवा जी का महतपोर किला कुंधाणा परकबजा करने का आदेश देता है सिवा जी की मा वहां से नंगे पैर ही चली जाती है और जब कुंधाणा उनके पास वापस ना आ जाए तब तक चूते ना पहनने का वज़न देती है इस बारे में ताना जी को भी बताया जाता है अब पान साल बीच चुके हैं सोला सो सत्तर इस बी का वक्त है सिवा जी को उनके एक जासूस द्वारा पता चलता है कि औरंग जेब अपने राजपूद सेना पती उदेभान को कुंधाणा से सिवा जी के समराज पर हमला करने के लिए भेजता है तब सिवा जी ताना जी के दोरा कुँँधा पर हमला करने के बारे में सुचते हैं लेकिन उसमे ताना जी के बेटे राइबा की साधी की तयारिया चल रही थी इसलिए वे ताना जी को इस मिशन पर नहीं भेजना चाहते थे इसी बीच में दिखाय जाता है कि ताना जी अपने परिवार के साथ होली मना रहे होते हैं और सारे मराठा यूति की तैयारी में लग जाते हैं सिवा जी अपने सभी सिनापतियों से इस यूति के बारे में ताना जी से ना बताने की बात कहते हैं राइबा की साधी के लिए जब ताना जी सिवा जी महराज के गढ़ जाते हैं तो उन्हें पता चलता है कि यहां पर युद्ध की तैयारिया चल रही हैं जब वह सिवा जी से इसके बारे में पूछते हैं तो वह मना कर देते हैं और कहते हैं कि कोई तैयारी नहीं हो रही है ल और वह अपने बेटे राइबा की साधिक टाल देता है देभान बुरहान पुर पहुंचता है तब ताना जी इस पर विचार कर रहे होते हैं क्यों कुंधाड़ा पर किस रास्ते से आएगा ताना जी एक योजना बनाते हैं लेकिन एक धोखेबाज मराठा इसके बारे में मु पहुत दुखी होते हैं अब उदेभान को नढड़ा पहुंचता है और वहां पर एक मराठा पहुंचता है मराठा को उसकी छोटी सी भूल के लिए मार देता है जो कि उसके गड़ की रख वाली कर रहा होता है तब ताना जी उसी मराठा कैसों को लेकर मराठो की गाउँ पहुंचता है और उदेभान के खिलाप लढने को कहता है जिससे वहां उन मराठाओं के साथ कुंधाड़ा प अपनी बहन को बचाने के लिए ताना जी को कैस से भागने में मदद करता है तब ताना जी उसकी बहन को सिरात्री के दिन छुडाने का वादा करता है ताना जी चोर दोर के दोरा वहां से बाहर निकल जाते हैं और अपने घर उमरत पहुंच जाते हैं और वहां अगले युद उसे जिन्दा वापस आएगा वो उसका दुलहन बनकर स्वागत करेगी उद्यभान ताना जी के भागने की वज़े से उन सभी सेनकों को फांसी पर लटका देता है जो कि उसकी सुरच्छा में तैनात थे और उसी वक्त जगज सिंग एक संदेशा लेकर उद्यभान के पास आ रहे होते हैं वह पहाड़ी से चड़कर मुगलो पर हमला सुरू कर देते हैं और सभी मुगल सैनिक को मारने लगते हैं यह देखकर जगज सिंग कमला देवी को वहां से लेकर भाग जाता है जब उद्यभान को हमले के बारे में पता चलता है तो वह अपनी तोप जिसका ना नात काट देता है जिससे ताना जी बहुत जखमी हो जाते हैं ताना जी घायल होने के बावजूद अपने एक हाँ से लड़ते हुए उद्यभान को मौत के घाट उतार देते हैं और नागिन सहत उद्यभान को किले से नीच गिरा देते हैं और केसरीय जंटा को नढड़ा पर लहरा देते हैं इसी भी सिवाजी महराज और उनकी सेना भी वहाँ पर पहुंचाती है और वो जब ताना जी को देखते हैं तो आरोने लगते हैं और उनके मुह से निकल जाता है गड़ आला पड़ सिंग गेला जिसका मतलब होता है कि गड़ तो हमने जीती लिया लेकि ताना जी का इंतिजार करने लगती हैं और एंग जेब का दच्छड भारत पर सासंद करने का सपना सपना ही रह जाता है अब आये जानते हैं इस मूबी के कुछ फैक्स के बारे में अजे दोगन अपनी फिल्म सिवाए के बास सरदार बैटल आप सारा गड़ी फिल्म बनान कर दिया इसी बीच अजे दोगन ने निर्देशक ओमराउद के साथ ताना जी मालूसरे के जीवन पर फिल्म बनाने का फैसला किया जिसका नाम रखा गया ताना जीदा अंसंग वारियर ताना जी का पहला लुग 20 छुले 2017 को जारी किया गया था और प्री प्रोडक्शन का क प्रोडक्शन कमपनी के साथ मिल कर इस फिल्म को बनाने की घोषडा की फिर मार्च 2019 में फिल्म का नाम बदल कर तनहा जिदा अंसंग वारियर रख दिया गया फिर इसमें काजोल और सैफली खान को सिलक्ट किया गया सैफली खान को उदे भान के लिए लिया गया था इसके सैफली खान ने तलवारबाजी और घोड़सवारी भी सीखी थी इसके पहले अजे दोगन और सैफली खान एक साथ ओमकारा फिल्म में काम कर चुके थे जो कि 2004 में आई थी ताना जी को मुंबई की फिल्म सिटी में सूट गिया गया था संधन घाटी जैसे स्टड बनाने के अब बात करते हैं इसके संगीत के बारे में इस फिल्म का म्यूजिक अजे अतुल, सचेद परंपरा, मेहुल ब्यास और परसंजीत को संभी दोरा दिया गया था इस फिल्म में कुल चार गाने थे जिनके बोल हैं संकरा रे संकरा, माय भावानी, घमंड कर, तिनक तिनक जिसे गया था मेहुल ब्यास, सुक्विंदर सिंग और सिर्या घोसाल, सचेट टंडन और परंपरा ठाकुर और हरस्दीप कोरने अब आईए बात करते हैं इसके बॉक्स आफिस के बारे में, ताना जी ने अपने सुरुवाती दिन घरेलू बॉक्स आफिस पर 15 करोड रुपे कमाई थे, दूसरे दिन फिल्म ने 25 करोड रुपे की कमाई की थी, जिसे कुल सुरुवाती साथ तहंग का संगरह 61 करोड रु रुपे हो गया था, 18 माद 2020 के अनुसार फिल्म ने भारत में 302 करोड रुपे की कमाई की, तो था भी 200 में 54 करोड रुपे कमाई, इस फिल्म ने दुनिया भर में 407 करोड रुपे कमाई थे, और बाक्स आफिस पर एक बड़ी सफल फिल्म साबित हुई थी, इस प्रकार 2020 कि सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई थी, फिल्म को 78 गोल्टन गलोब आवार्ड्स में परदरसित होने वाली सर्प सेर्श विदेशी फिल्म के रूम में चुना गया था, अब आई जानते हैं इस फिल्म के रिव्यू के बारे में, ये फिल्म कापी अच्छी काजोल अपनी जिगह पर ठीक ठाक रहें, उन्हें ज़्यदा तरसीन नहीं दिये गए, बाकी भी एक्टर्स का काम इसमें अच्छा है, अजे दोगन ने ताना जी की भूम का बहुत भी अच्छे से निभाई है, अजे दोगन ने भी इस फिल्म का डायरेक्शन किया है, आपको एक बार जरूर देखनी चाहिए, साथ ही और भी क्रिटिक्स ने इसके अच्छे रिव्यू दिये थे, रिव्यू अग्रिवेटर वेबशाइट राटन टोमाटोज पर ताना जी की आउसर समिच्छा, 8.2 हाउट आप 10 की आउसर रेटिंग के साथ 10 समिच्छाओं के अतिपूर्तत को मिस्रित किया, कहानी, साउंड इफेक, बेस भूसा और बेक्तिकत परदर्शन की विशेश रूप से परसंसा की गई, राहुल दिसाही ने इसे एक चाला काम बताया, जो एक ब्यापक भागवा करण द्वारा विवाहित था, जिसे भारत में राजनीतिक मा माहल का फाइदा उठाने की कोशिश की गई, ता हिंदुस्टान टाइम्स की समीच्छा में याक सांदार काम बताया गया, जिसमें असाधार बेक्तिकत परदर्शन, एक मनोरम कहानी और उतकरश बीदियों परभाव थे, ता हिंदू की नमरता जोसी ने कहा कि फिल्म अच् से अपनी भौत की उधार ली थी, लेकिन फिर भी इसमें धारा प्रवाह करवाई और दिल्चस्प बेक्तिगत पर दर्संसा मिल थे, औरोमे पर पलोमी दास ने तनहाजी को एक मज़ेदार हाई पर नेशनलिस्टिक एक्षन थिलर के रूप में नोट किया, जिसने एक यू किसी भी और सभी बार्यक्यों को इस तरी करता है, हाला कि उन्होंने समर्ग उतबादन को और सक्तिसाली बेक्तिगत पर दर्संद्वरा समर्थित होने का उल्ले किया, तनुल ठाकुर ने इसे एक ऐसी क्रत के रूम में उल्ले किया, जिसमें उतकर सिनोमेटोग्राफी थी, लेकिन भारत के समर्ग भगरो करण को पूरा करते विए, इसे एहनकारी धर्म राष्टवादी परचार दोरा इसे बहुत ही कम पसंद किया गया था, इंडियन एक्स्प्रेस के ओपर सुपरा गुपता ने या उल्ले किया कि सरसरी भद्दी भद्दी गालियां प्यस की आपसी है, बेक्टिगत परदर्सन और युद्ध के द्रस्ट की कुरियोग्राफी की परसंदा की गई, राजियो मसंद ने इसे एक संदिक रूप से कालपनिक कालपनिक काम के रूम में उल्ले किया, जिससे हाईपर निशले स्टेक चलवाई की अपील की, लेकिन इसमें बेक्टिगत परदर्सन के साथ है, युद्ध ने तरहिन तेजस्वी फिल्म का उल्ले किया, आज हम बात करेंगे ताना जी के बारे में, ताना जी, जिनका पूरा नाम था ताना जी मालो सरे, वो मराठा समराज के मराठा सेना में सुबेदार सरदार थे, वो च्छत पस्व जी महराज के बच्पन के मित्र थे, वो ये बच्पन में एक साथ खेले थे, ताना जी 1670 इस भी में सिंगड की लडाई में अपनी मात्पूर भूमका के लिए जाने जाते हैं, इन्होंने कुंडाडा किला को वापस पाने के लिए अपनी जान तक गवादी थी, ताना जी उन्होंने कुंडाडा किला के लिए अपने बेटे की साधी तक को टाल दिया था, और कहा कि पहले कुंडाडा की साधी होगी और बाद में उनके बेटे राइवा की, उन दिनों सुबेदार ताना के बेटे राइवा के बिवाह की तियारिया चल रही थी, उसी वक्त ताना जी सिवाजी महराज के घर अपने बेटे की साधी का अमंत्रण लेकर पहुंचे तब उन्हें पता चला कि छटपस सिवाजी महराज कुंधाड़ा पर चड़ाई करने वाले हैं तब ताना जी ने कहा कि मैं कुंधाड़ा जीत कर लाऊंगा कुछ इत्यासकारों का मानना है कि एक दिन सिवाजी महराज की माँ जीजा भाई अपने महर की खड़की के सामने बैठी अपने बाल खींच रही थी तब ही उन्होंने कुंधाड़ा पर लहराता हुआ मुगल का ज्छन्डा देखा और वे काप ही दुखी हुई इसी दोरान उन्होंने अपने बेटे सिवाजी महराज को एक संदेशा भेजवाया और कहा कि जितनी चल्दी हो सके वो मुझसे आके मिले जब संदेशा सिवाजी के पास पहुचा तो एक कुछ ही देर में अपनी मा के पास मिलने पहुच गए और अपनी मा जीजा भाई से पुछा की क्या बात है तो उनकी माने कुंधाड़ा किला को वापस पाने की बात कही इस पर सिवाजी महराज भी बहुत दुखी हुए उन्होंने कहा कि कुंधाड़ा जीतना अब आसान नहीं है क्योंकि वहाँ पर मुगलो दोरा 5000 से निक्तैनात किये गए हैं और वहाँ की सुरच्छा बहुत कड़ी है तब जीजा बाई ने सिवाजी महराज से कुंधाड़ा को जीतने की जित की कुछ इतिहासकारों का मानना है कि जब जीजा बाई जी को सचपस साहु जी महराज ने कुंधाड़ा किला जीतना नामुंकिन बताया तो वह अत्यादिक कुरोधित ह हो गई और कहा कि अगर कुंधाड़ा किला वापस नहीं लाए तो वे उनको सराब दे देंगी और उनका सारा समराज नश्ट हो जाएगा इस पर सिवा जी महराज को अपने दोस्त ताना जी की याद आती है और वे ताना जी मालुसरे को संदेशा देकर बुलाते हैं जब तान भी लोगों को आकरमड के लिए भेजा गया था उनमें से कोई भी वापस नहीं आया था सिवा जी महराज ने ताना जी से कहा कि आपको मेरी माने बुलाया है वे यह सुनकर काफी खुस हुए और तुरंत मा जीजा भाई के पास पहुँचे तब जीजा भाई ने इने थारा पर आकरमड के लिए चले गए चात्रपति साहु जी महराज के सेना में कई सर्दार थे परन सिवाजी महराज ने कRIक्त अड़ाज के लिए ताना जी को चुना था लेकिन ताना जी मारे गए जब सिवाजी महराज ने यहां समाचार सुना तो है वें बहुत दुखी जिसका मतलब होता है कि किला तो हमने जीत लिया पर अपना सेर खो दिया ताना जी की मर्थिव के बाद कई दिनों तक स्वाजी महाराज उनकी याद में रोते रहे और उन्हेंने कुंड़ा के लिए का नाम बदल कर सिंग्गड का किला नाम रख दिया ताना जी महराज का जनम सत्री स्थापती में महराष्ट के फूंकर प्रांत में महाड के पास उमर्थे में हुआ था वोई बच्पन से च्छतपस स्वाजी महराज के साथ ही थे ताना जी राव स्वाजी के साथ लडाई में जाते थे ताना जी को तलवार बाजी और लड़ाई करने का पहुत सोग था यह कालड थाकिए शिवा जी के सबसे अच्छे दोस्त थे ताना जी मालुसरे जब कुंधाडा किला को जीतने के लिए गये थे तो एक अपने साथ उनके भाई सुरिया जी मालुसरे और अपने मामा सिलार मामा को साथ लेकर गए थे वूर पुरे 342 सेनिक लेकर गए थे ताना जी मालुसरे सरीर से हट्टे कट्टे और सक्टी पोड़ थे कुंधाडा किला एक बहुत ही मात्पूर अस्थान पर इस्तित था या जमीन से बहुत उचे पहाडों पर बना हुआ था इसकी उचाई समुद्र तल से चवाली सोफिट की उचाई पर इस्तित है जिससे कि यह राजनितिक काड़ों से भी काफी मात्पूर था आज की समय में या पुड़े से लगभग 30 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है या किला जीतना सिवा जी माहराज के समराज के लिए बहुत ही मात्पूर था कुंधाडा पर आकरमण के लिए ताना जी अपने सहनी के साथ एक यसोनती नाम की पालतु गुह ले गए थे जो कि एक बड़ी चिपकली जैसी होती है इसे अलग-लग राज्यों में अलग-लग नामों से पुकारा जाता है या चिपकली आकार में लग-भग 5 फिटकी थी और या बड़ी चिपकली आसानी से दिवार पर चड़ सकती है और खड़ी चट्टानों पर भी चड़ सकती है इतना ही नहीं या अपने साथ कई लोगों का वजन भी संभाल सकती है ताना जी और उनके सेनकों की टुकडी रात के घने अधेरे में पच्चमी भाग जहां पर उचे पहाड़ों के खड़ी चड़ाई थी वहां पहुँचे और अपनी ये सोंती यानी बड़ी चिपकिली की कमर में रस्ती बांधी और उसके सहारे कुंधाडा किले पर चड़ाई करने लगे कुंधारा किले के पच्छिमी भाग में पहाडी होने के कारण वहाँ पर मुगलो का पहरा कम होता था और वहाँ पर जदा सेनिक तैनाथ नहीं थे कहा जाता है कि ताना जी मालूसरे बहुत ही चालाग थे सिंगड़ की चड़ाई से पहले वह कुंधारा किले में पहुँच गए थे और जासूसी करने लगे थे और उन्होंने कुंधारा की किले के बारे में सभी मार्गो को पता लगाया था उस समय उस किले का रच्चक उद्यभान था उद्यभान पहले राजपूत था और बाद में मुसल्मान बन गया था वह बहुत ही खतरनाक था कहा जाता है कि वो एक दिन में एक काय तक खा जाता था ताना जी उनके गड़ पर ही जासूसी करते रहें और उन्हें पता चला कि वहाँ पर बहुत बड़ा फंसन होने वाला है ताना जी कुंधाड़ा पर चढ़ाई के लिए वह समारोह वाली रात चुनी उस रात सभी मुगल सैनिक भी सराब और अफिम के नसे में धुद थे उध्यभान भी उसी नसे में धुद था ताना जी और उनके सैनिक छपकली की मदश से किले पच्छाई करने लगे और कुंधाड़ा पर तेनाद मुगल सैनिक को चुद के से मारने लगे और पर कुंधाड़ा का कल्यार दरौजा कोलने के बाद और भी सैनिक पर हमला बोल दिया जब ये बात उदेभान को पता चली तो उसके सेनकों पर हमला हुआ है तो वह उस वक्त सराब और अफिम के नसे में तुद था और अपनी रानियों के साथ बिस्तर पर था उसने अपने सेनापती को लटने के लिए भेजा उसका सेनापती भी अपनी बेगमों के साथ बिस्तर पर ही था कहा जाता है कि जब वह लड़ाई करने के लिए गया तो उसने अपनी सभी बेगमों को मार डाला था ताकि उसके मरने के बाद कोई दूसरा उनके साथ संबंध ना बना सके वो अपनी सारी बीबियो को मारने के बाद उनका खोन अपने माते पर लगाया और ताना जी से लड़ने चल दिया वो अभी बहुत ताकतवर था वो अभी हर दिन कई किलो गाय का मांस खा जाता था ताना जी ने उसके सर से लेकर उसके नाभी तक उसके दो हिस्सों में अपनी तलवार से बीश से चीर दिया यह जानने के बाद भी उधेबान लड़ाई करने के लिए बाहर नहीं आया और उसने अपने बारा पुत्रों को लड़ने के लिए भेजा लेकिन ताना जी ने उसके बारा पुत्रों को 24 टुकडों में काड़ दिया यह सुनकर उधैबान बहुत ही गुस्से में हो गया और वह अपने हाथी को बहुत सारी अपही मिला कर ताना जी के पीछे छोड़ दिया कहा जाता है कि उधैबान का यहाथी बहुत ही कुरूर था और यह पहले भी कई लोगों की जान ले चुका था वह इस हाथी को अकसर युद्ध में प्रियोग किया करता था ताना जी ने उस हाथी की सूड काट कर उसे भी खतम कर दिया अब उधैबान अपनी सारी रानियों को मार कर ताना जी पर तूट पड़ा और दोनों के बीच गमासान युद्ध हुआ इसी बीच ताना जी का एक हाथ कट गया और वे गंभी रूप से घायल हो गए लेकिन उन्होंने हिम्मत नहीं हारी और अपने पगड़ी से अपने उस हाथ को बांद कर दोबारा उधैबान से लड़ने लगे इस लड़ाई के दौरान उधैबान भी काफी गायल हो चुका था तब ही उसी वक्त सिवाज महराज की फाज वहां पहुँच गई और उन्हेंने उधैबान को मार गिराया और किला को जीत लिया कुछ इतिहास कारों का मानना है कि उधैबान को ताना जी ने ही मारा था लेकिन कुछ इतिहास कारों का मानना है कि उधैबान को ताना के मामा सुलार मामा ने उसका गला गोड़ दिया था ताना जी बहुत घायल हो गये थे और उनकी मरत्य हो गई थी यह समाचार चब सिवा जी महराद ने सुना तो यह किला पर पहुँचे वहाँ पर सारे सैनिक सिवा जी को घेर लिए और जीत की बदाई देने लगे परंसिवा जी ने सब को सांध किया और जसन मनाने से रोग दिया उन्हेंने कहा किला तो जीत लिया पर मैंने अपना सेर खो दिया इसके बाद इस किले का नाम बदल कर सिंगड का किला नाम रख दिया गया और पुडे नगर के वाग ब्याडी नामक भाग का नाम बदल कर नर्बीर ताना जी वाडी कर दिया गया इसके बाद ताना जी की कई मूर्तिया और इसमारक भी बनाये गए ताना जी दा अंसंग वारियर ताना जी के जीवन पर आधरित फिल्म है जिसे ओम रहुत ने डायरेक्ट किया है और इसमें अजेदोगन, काजोल और सैफली खान में लीड रोल में है ये फिल्म टी सिरीज और अजेदोगन फिल्म्स के तहद रिलीज की गई थी इस फिल्म की कहानी कॉंडाला के लिए को जीतने की कहानी है इस फिल्म में मुजिक दिया था संदीब सिरोडगर ने इस फिल्म के डायरेक्टर ओम रहुत ने अपने निर्देशन की सुरुआत फिल्म लोकमान एक यूग पुरुस से की थी जो की 2015 में आई थी इस फिल्म को काफी सराहा गया था फिर इस फिल्म की लोक्रिता और मांग कोकारड इसे महराठी में भी डब किया गया इसमें ओम रहुत इस वक्त की सबसे बड़ी फिल्म आद पुरुस कर काम कर रहे हैं ताना जी की शूटिंग 25 सितंबर 2018 में शुरू हुई थी और मई 2019 के भीतर पुरी हो गई थी इस फिल्म की सुटिंग ज्यादा तर मुंबई सहर में हुई थी और कुछ सेन की सुटिंग उड़े में की गई थी इस फिल्म की सिनोवेटोग्राफी और इडिटिंग कीको नकरा और धर्मेंदर सर्मा के द्वारा की गई थी और साउंट्रेक अलबम अजे अतुल द्वारा लिखा गया था इस फिल्म का म्यूजिक टी स्रीज द्वारा जारी किया गया था तनहाजी को भारत में 3D में 10 जनुवरी 2020 को रिलीज किया गया था फिल्म को काफी पसंद किया गया था खासकर अजे दोगन और सैफली खान को अलुचात्मक परसंसा मिली थी इस फिल्म का एक्षन, बी अफेक्स और म्यूजिक को काफी पसंद किया गया था इस फिल्म ने पुरी दुनिया में 3.67 बिलियन रुपे की कमाई की थी और बॉक्स आफिस पर ब्लॉक बास्टर साबित हुई थी इस तरह से 2020 की सबसे ज़्यदा कमाई करने वाली फिल्म बन गई थी फिल्म को 18 गोल्डन ग्लोब आवार्ड में दिखाई जाने वाली सब्शेट बिदेशी फिल्म में से एक चुना गया था 68 राष्टी फिल्म परिसकारों में इस फिल्म ने संपूर इंटर्टेनिंग और सबसे ज़्यदा पसंद की जाने वाली और सबसेट अबनेता अज़ेदोगन को परिसकार और सबसेट पुसाग डिजाइन के परिसकार जीते थे शाचटोए फिल्म प्रिसकारों में ताना जी को सर्फशेट फिल्म और सर्फशेट अबनेता अज़ेदोगन सहिद त्यारा नमंकन प्राप्त ही थे और सर्फशेट निल्देसक अमराउत और सर्फशेट साहिक अबनेता सैफली खान सहिद चार प्रिसकार जीते थे अब जानते हैं इस फिल्म की कहानी के बारे में इस फिल्म की सुरुआज 1647 में होती है जहां हमें दिखाय जाता है कि ताना जी के पिता ताना जी को तलवार बाजी सिखा रहे होते हैं फिर उम्रत में मुगलो का हमला होता है और ताना जी के पिता की मरती हो जाती है ताना जी के पिता उन्हें वसीहत में कर्ज देने की बात कहते हैं फिर अगले सीन में 17 साल बीच चुके हैं और वक्त है 1664 का अब ताना जी बड़े हो चुके हैं और अब ताना जी छटपस सिवा जी महराज की मराठा सेना के पर्मुख सुवेदार बन जाते हैं और मराठा सेना में घुस्पायट करने वाली मुगल सेना पर हमला करते हैं और सभी को मार देते हैं अब 1665 में मुगल समराट और अंग्जेब अपने सबसे भरोसे मन जरलों में से एक अंबर की राज़त चैसिंग को सिवा जी को पकड़ने के लिए भेजते हैं जो कि दक्कन के पठार में उसके हो रहे बिस्तार में रुकाउड पैदा कर रहे हैं फिर कुलंदर की लड़ाई में सिवा जी को अपने 30 किलों के साथ कबजा कर लिया जाता है और सिवा जी को बंदी बना लिया जाता है बाद में मुगल से नपती बेसक खान सिवा जी महराज की मा जीजा भाई का अपमान करते हुए सिवा जी का महतपूर किला कुंधाना पर कीमा वहां से नंगे पैर ही चली जाती हैं और जब कुंधाड़ा उनके पास वापस ना आ जाए दब तक चूते ना पहनने का वज़न देती हैं इस बारे में ताना जी को भी बताया जाता है अब 5 साल बीच चुके हैं 1670 इस बी का वक्त है सिवा जी को उनके एक जासूस पता चलता है कि औरंग जेब अपने राजपूद सेना पती उदेभान को कुंधाड़ा से सिवा जी के समराज पर हमला करने के लिए भेजता है तब सिवा जी ताना जी के द्वारा कुंधाड़ा पर हमला करने के बारे में सोचते हैं लेकिन उसमें ताना जी के बेटे ताना जी के लिए जब ताना जी का एक सच्छम से नापती चंदर जी पसल कि सिवाजी को परवाद करना चाहता है वह ताना जी को इस गुपति योजणा के बारे में पता देता है फिर ताना जी सिवा जी और उसकी माता जीजा भाई से जबरजस्ती अभियान में नेतृत करने की अनमत ले लेता है और वह अपने बेटे राइबा की साधी टाल देता है उदेभान बुरहान पुर पहुँचता है तब ताना जी इस पर विचार कर रहे होते हैं क्यों कुंधाड़ा पर किस रास्ते से आएगा ताना जी एक योजना बनाते हैं लेकिन एक धोखेबाज मराठा इसके बारे में मुगल सिनापती उदेभान को बता देता है ये दोखे बाज मराठा वही होता है जिसने सिवा जी का गुप्द अभियान ताना जी को बताया था यह काम सिवा जी के सिनापती पिसल के दोरा किया जाता है वह ताना जी को मारना चाहता है और फिर सिवा जी को बरबाद करके अपना हाथ उदेभान से मिलाना चाहता है उदेभान अपने राजपूर सेनापती जगेश सिंग की बहन कमला देवी को भी कैद करके साथ ला रहा होता है चूलिय जूकी पसल का भतीजा होता है उदेभान को ताना जी के फ्लान के बारे में बता देता है फिर उदेभान धोखे से ताना जी की इस योजना को बिफल कर देता है और इसमें ताना जी के द्वारा उनके ही मराठे मारे जाते हैं इस पर ताना जी बहुत दुखी होते हैं अब उदेभान कुंधाडा पहुंचता है और वहाँ पर एक मराठो को उसकी छोटी सी भूल के लिए मार देता है जो कि उसके गढ़ की रखवाली कर रहा होता है तब ताना जी उसी मराठा कैसों को लेकर मराठो की गाउं पहुंचता है और उदेभान के खिलाप लड़ने को कहता है जिससे वहाँ उन मराठाओं के साथ कुंधाडा पर सिवरातरी समारों में चला जाता है जहां वह मराठो को धोखा देने वाले चूलिया को मार देता है यह देखकर उदेभान ताना जी को कैद कर लेता है और उसे टार्चर करने लगता है जगज सिंग अपनी बहन को बचाने के लिए ताना जी को कैस से भागने में मदद करता है तब ताना जी उसकी बहन को सिरात्री के दिन छुड़ाने का वादा करता है ताना जी चोर द्वार के द्वारा वहां से बाहर निकल जाते हैं और अपने घर उम्रत पहुन जाते हैं और वहां अगले युद्ध के बारे में बताते हैं उधर ताना जी के बेटे के बिवाः वाले भी बिवाः के लिए परेसान कर रहे होते हैं। ताना जी अपनी पत्नी से वादा करता है कि वह इस युद्ध से जिंदा वापस आएगा। वो उसका दुलहन बनकर स्वागत करेगी। उधर ताना जी के बागने की वज़े से उन सभी सेनकों को फांसी पर लटका देता है जो कि उसकी सुरच्छा में तैनाथ थे। और उसी वक्त जगज सिंग एक संदेशा लेकर उधर भान के पास आता है। वह कहता है कि उसकी बहन कमला देवी उससे साधी करने के लिए मान गई है। इस पर सभी लोग साधी की तैयारियों में लग जाते हैं और उधर ताना जी किले पर हमला करने के तैयारी कर रहे होते हैं। वह पहाड़ी से चड़कर मुगलों पर हमला सुरू कर देते हैं और सभी मुगल सैनिक को मारने लगते हैं यह देखकर जगज सिंग कमला देवी को वहां से लेकर भाग जाता है जब उदेभान को हमले के बारे में पता चलता है तो वह अपनी तौप जिसका नाम नागिन होता है उसे राजगर पर निसाना लगाता है और तौप के पलीते में आग लगा देता है यह देखकर ताना जी घोड़े पर चड़कर अपनी तलवार से उस जलते हुए पलीते को काट देता है और तौप का हमला होने से रुख जाता है लेकिन उसी वक्त उदेभान ताना जी का हाथ काट देता है जिससे ताना जी बहुत जखमी हो जाते है ताना जी घायल होने के पावजूद अपने एक हाथ से लड़ते हुए उदेभान को मौत के घाट उतार देते हैं और नागिन सहे तो देभान को किले से नीच एक गिरा देते हैं और केसरीय जंटा को नढ़ाडा पर लहरा देते हैं इसी भी सिवा जी महराज और उनकी सेना भी वहाँ पर पहुंचाती है और वो जब ताना जी को देखते हैं तो आरोने लगते हैं और उनके मुँँ से निकल जाता है गठ आला पड़ सिंग गेला जिसका मतलब होता है कि गठ तो हमने जित लिया लेकिन अपना सेर खो दिया इसके बाद सिवा जी खुद अपने हातों से ताना जी के बेटे राईबा की साधी कराते हैं इसके बाद ताना जी की पतनी अपने कमरे में चली जाती है और बंद दर्वाजों के पीछे दुलहन के रूप में सजकर ताना जी का इंतिजार करने लगती है और एंग जेब का देच्छड भारत पर सासन करने का सपना सपना ही रह जाता है अब आईए जानते हैं इस मूबी के कुछ फायक्स के बारे में अजे दुगन अपनी फिल्म सिवाए के बाद सरदार बैटल आप सारा गड़ी फिल्म बनाना चाहते थे जो कि 21, सिखो और 10,000 अफगानों के बेज सारा गड़ी पर आधारी थी लेकिन अगले साल दिवाली पर केसरी फिल्म का एलान हुआ तब अजे दुगन ने फिल्म को ना बनाने का फैंसला किया और इसे रद्द कर दिया इसी भीच अजे दुगन ने निर्देशक ओमराउत के साथ ताना जी मालूसरे के जीवन पर फिल्म बनाने का फैसला गया जिसका नाम रखा गया ताना जीदा अंसंग वारियर ताना जी का पहला लूग पीश चुले 2017 को जारी किया गया था और प्री प्रोडेक्शन का काम अगले दून शुरू कर दिया गया था फिर अजी दोगन ने 6-8 महिनों तक इस फिल्म के भारी बेफाक्स पर काम किया और फिल्म को 3-डी में बनाने की घोशड़ा की 2 अगस 2018 में टी स्रीज के मालिक भुषड कुमार ने अजी दोगन की प्रोडेक्शन कंपनी के साथ मिलकर इस फिल्म को बनाने की घोशड़ा की फिर मार्च 2019 में फिल्म का नाम बदल कर तनहा जिदा अंसंग वारियर रख दिया गया फिर इसमें काजोल और सैफली खान को सिलेक्ट किया गया सैफली खान को उदे भान के लिए लिया गया था इसके लिए सैफली खान ने तलवार बाजी और घुड़ सवारी भी सी की थी इसके पहले अजे दोगन और सैफली खान एक साथ ओमकारा फिल्म में काम कर चुके थे जो कि 2004 में आई थी ताना जी को मुंबई की फिल्म सिटी में सूट गिया गया था संधन घाटी जैसे शट बनाने के लिए 300 फिट लंबा शट बना गया था अब बात करते हैं इसके संगीत के बारे में इस फिल्म का मेजिक अजे अतुल, सचेत परंपरा, मेहुल ब्यास और परसंजीत को संभी दोरा दिया गया था इस फिल्म में कुल चार गाने थे जिनके बोल हैं संकरारे संकरा, माय भावानी, घमंड कर, तिनक तिनक जिसे गाया था मेहुल ब्यास, सुक्वेंदर सिंग और सिर्या घोसाल, सचेत तंडन और परंपरा ठाकुर और हरसदीप कोरने अब आई ये बात करते हैं इसके बॉक्स आफिस के बारे में 18 माच 2020 के अनुसार, फिल्म ने भारत में 302 करोड रुपे की कमाई की, तो था भी 200 में 54 करोड रुपे कमाई इस फिल्म ने दुनिया भर में 407 करोड रुपे कमाई थे, और बाक्स आफिस पर एक बड़ी सफल फिल्म साबित हुई थी इस प्रगाल 2020 किया सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई थी फिल्म को 78 गोल्टन गलोब आवार्ड्स में परदरसित होने वाली सर्ब सर्च बिदेशी फिल्म के रूम में चुना गया था अब आई जानते हैं इस फिल्म के रिब्यू के बारे में ये फिल्म काफी अच्छी थी सारे के ट्रिक्ष ने इस फिल्म की काफी परसंसा की थी खासकर परसंसा इसके बेफेक्स को मिली थी साथ ही अजे दोगन की एक्टिंग भी लाजवाब है साइफली खान भी अपने रोल में चस्ते हैं और वोई भी अजे दोगन से कम नहीं लगते हैं काजोल अपनी जिगह पर ठीक ठाक रही उन्हें ज़्यदा तरसीन नहीं दिये गए बाकी भी अक्टर्स का काम इसमें अच्छा है अजे दोगन ने ताना जी की भूम का बहुत ही अच्छे से निभाई है अजे दोगन ने भी इस फिल्म का डायरेक्शन किया है अजे दोगन वैसे भी एक मंजे वेक अलाकार हैं तो उनकी एक्टिंग पर कोई भी सक नहीं किया जा सकता आपको एक फिल्म जरा भी बोर नहीं होने देती पहला हाप भी इसमें मजबूत है और दूसरा हाप भी ये फिल्म मुआकी में एक लाजवाब फिल्म है आपको एक बार जरूर देखनी चाहिए साथ ही और भी क्रिटिक्स ने इसके अच्छे रिविव दिये थे रिविव अग्रिवेडर वेब्साइट राटन टोमाटोज पर ताना जीगी ओसर समीच्छा 8.2 हाउट आप टेन की ओसरे रेटिंग के साथ 10 समीच्छाओं के आधार पर 70% है फिल्म कमपेनियन की अनपमा चोपड़ा ने इतिहास के अमर चित्र कथा कामिक से अलग इतिहास की एक अप्रकासिक रिटेलिंग को उले किया जिसने इतिहासिक चस्मे राष्टरवाद और अत्पूर्तत को मिस्रित किया कहानी, साउंड इफेक, बेस भूसा और बेक्तिगत परदर्शन की बिसेश रूप से परसंसा की गई राहुल दिसाई ने इसे एक चाला काम बताया, जो एक ब्यापक भगवा करड़ द्वारा विवाहित था, जिसे भारत में राजनीतिक माहूल का फाइदा उठाने की कोशिश की गई दा हिंदुस्टान टाइम्स की समीच्छा में याक सांदार काम बताया गया, जिसमें असाधार बेक्तिगत परदर्शन एक मनोरम कहानी और उतकरश बीदियों परभाव थे, दा हिंदु की नमरता जोसी ने कहा की फिल्म अच्छी तरह से सुरू हुई है, बीच में लहरा ली थी, लेकिन फिर भी इसमें तारा प्रवाह करवाई और दिल्चस्प बेक्तिगत पर दर्संसा मिल थे, औरोमे पर पलोमी दास ने तनहा जी को एक मज़ेदार हाइप पर नेशनलिस्टिक एक्षन थिलर के रूप में नोट किया, जिसने एक यूनी आया मी संसो पास और प्रिसक्रद इसलामा फोबिया को सुद्ध किया, एंडी टीबी के सिब्बल चिटरजी ने इसे एतिहासिक रूप से अमानवी कार्य बताया, जो कि एक भगवाकरत हिंदो मुस्लिम बाइनरी के चितर में किसी भी और सभी बार्यक्यों को इस्तरी करता है, हाला कि उन्होंने समर्ग उत्पादन को और सक्तिसाली बेक्तिगत परदर्सन दोरा समर्थित होने का उल्ले किया, तानुल ठाकुर ने इसे एक ऐसी करत के रूम में उल्ले किया, जिसमें उत्कर सिनुमेटोग्राफी थी, लेकिन भारत के समर्ग भगरो करण को पूरा करते विए इसे एहंकारी धर्म राष्टवादी परचाव दोरा इसे बहुत ही कम पसंद किया गया था, इंडियन एक्स्प्रेस के ओपर सुबरा गुपता ने या उल्ले किया कि सरसरी भद्धी भद्धी गालिया प्यस की गई थी, जिसमें मराठा सोर की अत्ष्यक्त पूर्स दास्त को एक हिंदू सा के साथ चित्रित किया गया था, डेटिप के सुकन्या वर्मा ने कहा कि यह भगवा सुहरत की लड़ाई के साथ इतिहास की एक पौराणिक वापसी है, बेक्तिगत परदर्सन और युद्ध के द्रश्यकी कुरियोग्राफी की परसंसा की गई, राजियो मस चुटी घोस ने इतिहास श्रुटिकता और समस्या ग्रस्तो अपक्रोहों के साथ अपनी प्यापक सुतंतुता के बावजूद इसे मजबूत बेक्तिगत परदर्सन के साथ है, ने तरहिंत ते जिसवी फिलम का उले किया, आज हम बात करेंगे ताना जी के बारे में, ताना के रूम में काम करते थे, सुबेदार जिसे किलेदार भी कहा जाता था, ताना जी छटपस सिवाजी महराज के बच्पन के मित्र थे, वोई बच्पन में एक साथ खेले थे, ताना जी 1670 इसबी में सिंगड की लडाई में अपनी महत्तपूर भूमका के लिए जाने जाते है इन्होंने कुंडारा किला को वापस पाने के लिए अपनी जान तक कमा दी थी, ताना जी ने कुंडारा किला के लिए अपने बेटे की साधी तक को टाल दिया था, और कहा कि पहले कुंडारा की साधी होगी और बाद में उनके बेटे राइबा की, उन दिनों सुबेदार त बेटे प्राइबा के ब्यवाख की तियारिया चल रही थी। उसी वक्ताना जी स्वाजी महाराज के घर अपने बेटे की साधी का अमंत्रण लेकर पहुंचे। तब उन्हें पता चला कि छत पस्वाजी महाराज कुंधाड़ा पर चड़ाई करने वाले हैं। तब ताना जी कहा कि मैं कुंधाड़ा जीत कर लाऊंगा कुछ इत्यासकारों का मानना है कि एक दिन सिवाजी महराज की माँ जीजा भाई अपने महर की खेड़की के सामने बैठी अपने बाल खीच रही थी तब ही उन्होंने कुंधाड़ा पर लहराता हुआ मुगल का जंडा देखा और व तो एक कुछ ही बेल में अपनी मा के पास मिलने पहुच गए और अपनी मा जीजा भाई से पूछा की क्या बात है तो उनकी माने कुंधाड़ा किला को वापस पाने की बात कही इस पर सिवाजी महराज भी बहुत दुखी हुए उन्होंने कहा कि कुंधाड़ा जीतना अब आसान नहीं है क्योंकि वहाँ पर मुगलो द्वारा पांच हजार सानिक तैनात किये गए हैं और वहाँ की सुरच्छा बहुत कड़ी है तब जीजा भाई ने सिवा जी महराज से कुंधाड़ो को जीतने की जित की कुछ इतिहासकारों का मानना है कि जब जीजा भाई जी को सच्बस साहुजी महराज ने कुंधाड़ा किला जीतना नामुंकिन बताया तो वह अत्यादिक कुरोधित हो गई और कहा कि अगर कुंधाड़ा किला वापस नहीं लाए तो वह उनको सराब दे देंगी और उनका सारा समराज नश्ट हो जाएगा इस पर सिवा जी महराज को अपने दोस्त ताना जी की याद आती है और वह ताना जी मालुसरे को संदेशा दे कर बुलाते हैं जब ताना जी सिवा जी के यहां पहुंचते हैं उनकी हिम्मत नहीं होती है कि वह ताना जी से कह सके कि कुंधाड़ा पर आकरमड करो क्योंकि कुंधाड़ा जीतना बहुत ने बुलाया है वह सुनकर काफी खुस हुए और तुरत मा जीजा भाई के पास पहुचे तब जीजा भाई ने इन्हें कुंधाड़ा को वापस लाने की बात कही ताना जी अपने बेटे के विवाह जैसे काम को छोड़कर कुंधाड़ा पर आकरमण के लिए चले गए चत्रपती साहुजी महराज के सेना में कई सरदाव थे परन सिवाजी महराज ने कुंधाड़ा के लिए ताना जी को चुना था लेकिन ताना जी मारे गए जब सिवाजी महराज ने यह समाचार सुना तो यह बहुत दुखी लिये और उनके मुह से निकल पड़ा गढ़ आला पड़ सिंगेला जिसका मतलब होता है कि किला तो हमने जीत लिया पर अपना सेर खो दिया ताना जी की मरतियों के बाद कई दिनों तक सिवाजी महराज उनकी याद में रोते रहे और उन्हें कुंधाड़ा के लिए का नाम बदल कर सिंगड़ का किला नाम रख दिया ताना जी राव सिवाजी के साथ लड़ाई में जाते थे ताना जी को तलवार बाजी और लड़ाई करने का बहुत सौक था यही कारण था क्योंगे सिवाजी के सबसे अच्छे दोस्त थे ताना जी मालुसरे जब कुंधाड़ा किला को जीतने के लिए गये थे तो एपने साथ उ कुंधाड़ा किला एक बहुत ही मातपूर अस्थान पर इस्तित था यह जमीन से बहुत उचे पहाड़ो पर बना हुआ था इसकी उचाई समुद्र तल से चवाली सोफिट की उचाई पर इस्तित है जिससे कि यह राजनितिक कारणों से भी काफी मातपूर था आज की समय मे पुड़े से लगभग 30 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है यह किला जीतना सिवा जी महराज के समराज के लिए बहुत ही मातपूर था गुंधाड़ा पर आकरमण के लिए ताना जी अपने सैनी के साथ एक यसोनती नाम की पालतु गुह ले गये थे जो कि एक बड़ी पुड़ी आसानी से दिवार पर चड़ सकती है और खड़ी चटानों पर भी चड़ सकती है इतना ही नहीं यह अपने साथ कई लोगों का वजन भी संभाल सकती है ताना जी और उनके सेनकों की टुकड़ी रात के घने अंधेरे में पस्षमी भाग जहां पर उचे पहाड़ में पहाड़ी होने के कारड़ वहाँ पर मुगलो का पहरा कम होता था और वहाँ पर ज्यादा सेनक तैनात नहीं थे कहा जाता है कि ताना जी मालू सिरे बहुत ही चालाग थे सिंगड़ की चड़ाई से पहले वह कुंधाड़ा किले में पहुँच गये थे और जासूसी करन गया था वह बहुत ही खतरनाक था कहा जाता है कि वो एक दिन में एक गाय तक खा जाता था ताना जी उनके गड़ पर ही जासूसी करते रहें और उन्हें पता चला कि वहाँ पर बहुत बड़ा फंसन होने वाला है ताना जी कुंधाड़ा पर चड़ाई के लिए वही समारो हौली रात चुनी उस रात सभी मुगल सैनिक भी सराब और अफीम के नसे में धुद थे उधेभान भी उसी नसे में धुद था ताना जी और उनके सैनिक चिपकिली की मदस्यक्लिए पर चड़ाई करने लगे और कुंधाड़ा पर तेनाद मुगल सैनिको को चुपके से मार प्रकुन्दाड़ा का कल्यार दर्वाजा खोलने के बाद और भी सेनकों पर हमला बोल दिया जब यह बात उद्यभान को पता चली तो उसके सेनकों पर हमला हुआ है तो वह उस वक्त सराब और अफिम के नसे में धुत था और अपनी रानियों के साथ बिस्तर पर था उसने अ कि एगमों को मार डाला था ता़ कि उसके मरने के बाद कोई दूसरा उनके साथ संबंध नहबना सके वह अपनी दूसरी बीबियों को मारने के बाद कपोन अपने माथे पर लगाया और ताना जी से लड़ने चल दिया वह भी बहुत ताकत्त वर था वह भी हर दिन कई सवार से 20 से चीर दिया यह जानने के बाद भी उधयबान लड़ाई करने के लिए बाहर नहीं आया और उसने अपने 12 पुत्रों को लड़ने के लिए भेजा लेकिन ताना जी ने उसके 12 पुत्रों को 24 टुकडों में कार दिया या सुनकर उद्यबान बहुत ही गुस्से में हो गया और वह अपने हाथी को बहुत सारी अभी मिला कर ताना जी के पीछे छोड़ दिया कहा जाता है कि उद्यबान का यहां थी बहुत ही कुरूर था और या पहले भी कई लोगों की जा मार कर ताना जी पर तूट पड़ा और दोनों के बीच घमासान युद्ध हुआ इसी बीच ताना जी का एक हाथ कट गया और वे गंभी रूप से घायल हो गए लेकिन उन्होंने हमत नहीं हारी और अपने पगड़ी से अपने उस हाथ को बांद कर दोबारा उद्यबान से लड़ने लगे इस लड़ाई के दोरान उद्यबान भी काफी घायल हो चुका था तब ही उसी वक्त सिवा जी महराज की फाज वहां पहुँच गई और उन्हेंने उद्यबान को मार गिराया और किला को जीत लिया कुछ इत्यासकारों का मानना है कि उद्यासकारों को ताना कि मामा सुलार मामा ने उसका कला गोड़ दिया था दाना जी बहुत खायल हो गये थे और उनकी मरत्य हो गई थी यह समाचार जब सिवा जी महराज ने सुना तो एक किला पर पहुँचे वहां पर सारे सैनिक सिवा जी को घेर लिये और जीत की बदाई देने लगे परन सिव गड़ का किला नाम रख दिया गया और पुडे नगर के वाग ग्वाड़ी नामक भाग का नाम बदल कर नर्बीर ताना जी वाड़ी कर दिया गया इसके बाद ताना जी की कई मुर्तिया और इसमारक भी बनाए गये ताना जी दा अंसंग वारियर ताना जी के जीवन पर आ इतने की कहानी है इस फिल्म में मुजिक दिया था संदीब शिरोडगर ने इस फिल्म के डारेक्टर ओम रहुत ने अपने निर्देशन की शुरुआत फिल्म लोकमान एक यूग पुरुष से की थी जो कि 2015 में आई थी इस फिल्म को काफी सराहा गया था फिर इस फिल्म की लो 2019 के भीतर पुई हो गई थी इस फिल्म की शूटिंग ज्यदातर मुंबई सहर में हुई थी और कुछ सेन की शूटिंग पुड़े में की गई थी इस फिल्म की सिनोवेटोग्राफी और इडिटिंग की को नकरा और धर्मेंद्र सर्मा के द्वारा की गई थी और लोगन और सैपली खान को अलोचात्मक प्रसंसा मिली थी इस फिल्म का एक्षन और म्यूजिक को काफी पसंद किया गया था इस फिल्म ने पूरी दुनिया में 3.67 बिलियन रुपे की कमाई की थी और बॉक्स आफिस पर ब्लॉक बास्टर साबित हुई थी इस तरह से 2020 की समपूर इंटर्टेनिंग और सबसे जएधा पसंद की जाने वाली और सब्सेट अवनेयता अजयदोगन को पुरिस्कार और सब्सेट पुसाख डिजाइन के पुरिसकार जीते थे शाचटोए फिल्म प्रुसकारों में ताना जी को सर्फशेट फिल्म और सर्फशेट अवनेता अजेदोगन सहिद त्यारा नमंकन प्राप्त ही थे और सर्फशेट निल्देशक अमराउत और सर्फशेट साहिक अवनेता सैफलिक खान सहिद चार प्रुसकार जीते थे अब जानते हैं इस फिल्म की कहानी के बारे में इस फिल्म की सुरुआज 1647 में होती है जहां हमें दिखाय जाता है कि ताना जी के पिता ताना जी को तलवार बाजी सिखा रहे होते हैं फिर उम्रत में मुगलो का हमला होता है और ताना जी के पिता की मृति हो जाती है ताना जी के पिता उन्हें वसीहत में कर्ज देने की बात कहते हैं फिर अगले सीन में सत्रा साल बीच चुके हैं और वक्त है सोला सो चौशट का अब ताना जी बड़े हो चुके हैं और अब ताना जी छदपस सिवा जी महराज की मराठा सेना के परमुक सुवेदार बन जाते हैं और मराठा सेना में घुसपयट करने वाली मुगल सेना पर हमला करते हैं और सभी को मार देते हैं अब 1665 में मुगल समराट और अंग्जेब अपने सबसे भरोसे मन जरलों में से एक अंबर के राज़त चेसिंग को सिवा जी को पकड़ने के लिए भेजते हैं जो कि धक्कन के पठार में उसके हो रहे बिस्तार में रुकाउड पैदा कर रहे हैं फिर कुरंदर की लड़ाई में सिवा जी को अपने 23 किलों के साथ कबजा कर लिया जाता है और सिवा जी को बंदी बना लिया जाता है बाद में मुगल सिनपती बेसक खान, सिवा जी महराज की मा जीजा भाई का अपमान करते हुए सिवा जी का महतपोड किला कुंधाणा परकबजा करने का आदेश देता है सिवा जी की मा वहां से नंगे पैर ही चली जाती है और जब कुंधाणा उनके पास वापस ना आ जाए तब तक चूते ना पहनने का वज़न देती है इस बारे में ताना जी को भी बताया जाता है अब पान साल बीच चुके हैं 1670 इसबी का वक्त है सिवा जी को उनके एक जासूस द्वारा पता चलता है कि औरंग जेब अपने राजपूद सेना पती उदेभान को कुंधाणा से सिवा जी के समराज पर हमला करने के लिए भेजता है तब सिवा जी ताना जी के दोरा कुंधाड़ा पर हमला करने के बारे में सोचते हैं लेकिन उसमें ताना जी के बेटे राइबा की साधी की तैयारिया चल रही थी इसलिए वे ताना जी को इस मिसन पर नहीं भेजना चाहते थे इसी बीच हमें दिखाय जाता है कि ताना जी अपने परिवार के साथ होली मना रहे होते हैं और सारे मराठा युद्ध की तैयारी में लग जाते हैं सिवा जी अपने सभी सिनापतियों से इस युद्ध के बारे में ताना जी से ना बताने की बात कहते हैं राइबा की साधी के लिए जब ताना जी सिवा जी महराज के गढ़ जाते हैं तो उन्हें पता चलता है कि यहां पर युद्ध की तयारिया चल रही हैं जब वह सिवा जी से इसके बारे में पोचते हैं तो वह मना कर देते हैं और कहते हैं कि कोई तयारी नहीं हो रही है लेकि प्रित करने की अनमत ले लेता है और वह अपने बेटे राइबा की साधी टाल देता है तब ताना जी इस पर विचार कर रहे होते हैं कि उस राश्टे से आएगा ताना जी एक योजना बनाते हैं लेकिन एक धोखेबाज मराथा इसके बारे में मुगल सिनपती उदेभान को बता देता है ये धोके बाज मराठा वही होता है जिसने सिवा जी का गुपत अभियान ताना जी को बताया था यह काम सिवा जी के सिनापती पिसल के दोरा किया जाता है वह ताना जी को मारना चाहता है और फिर सिवा जी को बरबाद करके अपना हाथ उदे भान से मिलाना चाह फिर उद्यभान धोखे से ताना जी की इस योजना को विफल कर देता है और इसमें ताना जी के द्वारा उनके ही मराठे मारे जाते हैं इस पर ताना जी बहुत दुखी होते हैं। अब उध्यभान कुंधाडा पहुंचता है और वहाँ पर एक मराठो को उसकी छोटी सी भूल के लिए मार देता है जो कि उसके गढ़ की रखवाली कर रहा होता है तब ताना जी उसी मराठा के सोगों को लेकर मराठो के गाउं पहुंचता है और उध्यभान के खिलाप लडन और उसे टार्चर करने लगता है जगज सिंग अपनी बहन को बचाने के लिए ताना जी को कैस से भागने में मदद करता है तब ताना जी उसकी बहन को सिरात्री के दिन छुडाने का वादा करता है ताना जी चोर द्वार के द्वारा वहां से बाहर निकल जाते हैं और अपने अगले युद्ध के बारे में पताते हैं उधर ताना जी के बेटे के बिवाः वाले भी बिवाः के लिए परेशान कर रहे होते हैं ताना जी अपनी पत्नी से वादा करता है कि वह इस युद्ध से जिंदा वापस आएगा वो उसका दुलहन बनकर स्वागत करेगी उधर भान ताना जी के बागने की वज़े से उन सभी सेनकों को फांसी पर लटका देता है जो कि उसकी सुरच्छा में तैनात थे और उसी वक्त जगज सिंग एक संदेशा लेकर उधर भान के पास आता है वह कहता है कि उसकी बहन कमला देवी उससे साधी करने के लिए मान गई है इस पर सभी लोग साधी की तैयारियों में लग जाते हैं और उधर ताना जी किले पर हमला करने के तैयारी कर रहे होते हैं वह पहाड़ी से चड़कर मुगलों पर हमला सुरू कर देते हैं और सभी मुगल सैनिक को मारने लगते हैं यह देखकर जगत सिंग कमला देवी को वहां से लेकर भाग जाता है जब उदेभान को हमले के बारे में पता चलता है तो वह अपनी तोप जिसका नाम नागिन होता है उसे राजगर पर निसाना लगाता है और तोप के पलीते में मात काट देता है जिससे ताना जी बहुत जख्मी हो जाते हैं ताना जी घायल होने के पहुजूद अपने एक हाँ से लड़ते हुए उदेभान को मौत के घाट उतार देते हैं और नागिन सहत उदेभान को किले से नीचे गिरा देते हैं और केसरिया जंटा को नढ़ारा पर लहरा देते हैं इसी भी सिवाजी महराज और उनकी सेना भी वहां पर पहुंच जाती है और वो जब ताना जी को देखते हैं दौार रोने लगते हैं और उनके मुह से निकल जाता है गड़ आला पड़ सिंग गेला जिसका मतलब होता है कि गड़ तो हमने जीती लिया ल करने लगती हैं और एंग जेब का देख्षड भारत पर सासंद करने का सपना सपना ही रह जाता है अब आई जानते हैं इस मूबी के कुछ फैक्स के बारे में अजे द्योगन अपनी फिल्म सिवाए के बास सरदार बैटल आप सारा गड़ी फिल्म बनाना चाहते थे जो कि 21 सिखो और 10,000 अपकानों के बेज सारा गड़ी पर आधारी थी लेकिन अगले साल दिवाली पर केसरी फिल्म का एलान हुआ तब जेद्योगन ने फिल्म को ना बनाने का फैंसला किया और इसे रद्द कर दिया इसी भी जेद्योगन ने निर्देशक ओम राउत के साथ ताना अजी का पहला लोग पीश चुले 2017 को जारी किया गया था और प्री प्रोड़क्शन का काम अगले दिन शुरू कर दिया गया था फिर अजेद्योगन ने 6-8 महिनों तक इस फिल्म के भारी बेफैक्स पर काम किया और फिल्म को 3-D में बनाने की घोशड़ा की दो अगस्ट 2018 में टी स्रीज के मालिक भुशड कुमार ने अजेद्योगन की प्रोड़क्शन कमपनी के साथ मिलकर इस फिल्म को बनाने की घोशड़ा की फिर मार्च 2019 में फिल्म का नाम बदल कर तनहा जिदा अंसंग वारियर रख दिया गया फिर इसमें काजोल और सैफली खान को सिलक्ट किया गया सैफली खान को उदेभान के लिए लिया गया था इसके लिए सैफली खान ने तलवार बाजी और घुड सवारी भी सी की थी इसके पहले अजे दोगन और सैफली खान एक साथ ओमकारा फिल्म में काम कर चुके थे जो कि 2004 में आई थी ताना जी को मुंबई की फिल्म सिटी में सूट गिया गया था संधन घाटी जैसे शट बनाने के लिए 300 फिट लंबा शट बना गया था अब बात करते हैं इसके संगीत के बारे में इस फिल्म का म्यूजिक अजे अतुल, सचेद परंपरा, मेहुल ब्यास और परसंजीत को संभी दोरा दिया गया था इस फिल्म में कुल चार गाने थे जिनके बोल हैं संकरारे संकरा, माय भावानी, घमंड कर, तिनक तिनक जिसे गाया था मेहुल ब्यास, सुक्वेंदर सिंग और सिर्या घोसाल, सचेद टंडन और परंपरा ठाकुर और हरस्दीप कोरने अब आई ये बात करते हैं इसके बॉक्स आफिस के बारे में 18 मार्च 2020 के अनुसार, फिल्म ने भारत में 302 करोड रुपे की कमाई की, तो था भी 200 में 54 करोड रुपे कमाई, इस फिल्म ने दुनिया भर में 407 करोड रुपे कमाई थे और बाक्स आफिस पर एक बड़ी सफल फिल्म साबित हुई थी, इस प्रकार 2020 किया सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली फिल्म बन गई थी फिल्म को 78 गोल्टन गलोब आवार्स में परदरसित होने वाली सर्प सेर्श बिदेसी फिल्म के रूम में चुना गया था अब आई जानते हैं इस फिल्म के रिवियू के बारे में, ये फिल्म काफी अच्छी थी, सारे के टिक्ष ने इस फिल्म की काफी परसंसा की थी, खासकर परसंसा इसके बेफेक्स को मिली थी, साथ ही अजे दोगन की एक्टिंग भी ला जवाब है, सैफली खान भी अपने काजोल मेर चस्ते हैं, और वो भी अजे दोगन से कम नहीं लगते हैं, काजोल अपनी जिगह पर ठीक ठाक रहीं, उन्हें ज्यादा तरसीन नहीं दिये गए, बाकी भी एक्टर्स का काम इसमें अच्छा है, अजे दोगन ने ताना जी की भूम का बहुत ही अच्छे से देती, पहला हाप भी इसमें मजबूत है, और दूसरा हाप भी, ये फिल्म मुआकी में एक लाजवाब फिल्म है, आपको एक बार जरूर देखनी चाहिए, साथ ही और भी क्रिटिक्स ने इसके अच्छे रिब्यू दिये थे, रिब्यू अग्रिवेटर वेबसाइड इतिहास की एक अप्रकासिक डिटेलिंग को उलेग किया, जिसने इतिहासिक चस्में राष्टरवाद और अत्पूर्तत को मिस्रित किया, कहानी, साउन्ड भेग, बेस भूसा और बेक्तिगत परदर्शन की विशेश रूप से परसंसा की गई, राहुल दिसाही ने इसे एक चाला काम बताया, जो एक ब्यापक भगवा करड़ द्वारा विवाहित था, जिसे भारत में राजनीतिक माहौल का फाइदा उठाने की कोशिश की गई, दाहिंदुस्टान टाइम्स की समीच्छा में याक सांदार काम बताया गया, जिसमें असाधार बेक्तिगत एक मनोरम कहानी और उत्करस बीदियों पर भाव थे, दाहिंदु की नमरता जोसी ने कहा कि फिल्म अच्छी तरह से सुरू हुई है, बीच में लहरा रही है, लेकिन अंद में सांदार वापसी कर जाती है, एक काथरिन और एंडरा लाइन भीड पहुंचती है, दामिंड के होदे भाटिया ने इसे एक मोर्खता पोर्ड कार्टून इतिहास बताया, जिसने प्रिंस आप पोरिस्या से अपनी भावत की उधार ली थी, लेकिन फिर भी इसमें धारा परवाह करवाई और दिल्चस्प बेक्तिगत पर दरसंसा मित थे, औरोमे पर पलोमी दास ने तनह इसे अमानवी कार्य बताया, जो कि एक भगवाकरत हिंदू मुस्लिम बाइनरी के चितर में किसी भी और सभी बार्यक्यों को इस्तरी करता है, हाला कि उन्होंने समर्ग उत्पादन को और सक्तिसाली बेक्तिगत पर दरसंद्वरा समर्थित होने का उल्ले किया, तानुल ठा इसके ओपर सुपरा गुपता ने या उल्ले किया कि सरसरी भद्धी भद्धी कालिया प्यास की गई थी, जिसमें मराठा सोर की अधिशक्त पूर्स दास्ता को एक हिंदू साह के साथ चितरित किया था, लेटिप के सुकन्या वर्मा ने कहा कि यह भगवास वरत के इकर काम के रूम में उल्ले किया जिसे हाइपर निसलेस्टिक चलवाई की अपील की, लेकिन इसमें मजबूत फिल्मोगराफी अंत की युद्ध के दरस और सांदार प्यक्तिगत परदरसन थे, तकुरिट के इस्टूटी घोस ने इतिहासे शुठिकता और समस्या ग्रेस् अबनी प्यापक सुतंतुता के बावजूद इसे मजबूत फिल्गत परदरसन के साथ है अग्री नेतरहिं ते जिसुए फिल्म का उल्ले किया, आज हम बात करेंगे ताना जी के बारे में, ताना जी, जिनका पूरा नाम था ताना जी मालो सरे, वो मराठा समराज के मराठा सेना में सुबेदार सरदार थे, वो छटपर सिवाजी महराज के साथ मराठा समराज हिंदी सुराज स्थापना के लिए सुबेदार के रूम में काम करते थे, सुबेदार जिसे किलेदार भी कहा जाता था, ताना जी छटपर सिवाजी महराज के बच्पन के मित्र थे, वो उन्हें कुंडाडा किला को वापस पाने के लिए अपने जान तक कमा दी थी ताना जी ने कुंडाडा किला के लिए अपने बेटे की साधी तक को टाल दिया था और कहा कि पहले कुंडाडा की साधी होगी और बाद में उनके बेटे राइबा की उन दिनों सुवेदार ताना क पण stunning 15 के बैटे प्रायिबा के ब्यूला की तेयारिया चल रही थी उसे वक्ताना जी सिवाज महराज के घर अपणे बैटे की साधी का अमंत्रण लेकर पहुंचे अब पता चला कि छतबध सिवाजी महराज कुंधाड़ा पर चड़ाई करने वाले हैं तब ताना जी ने कहा कि मैं कुंधाड़ा जीत कर लाऊंगा। कुछ इत्यासकारों का मानना है कि एक दिन सिवाजी महराज की मा जीजा भाई अपने महर की खड़की के सामने बैठी अपने बाल खीच रही थी तब ही उन्होंने कुंधाड़ा पर लहराता हुआ मुगल का ज्छंडा देखा और वे काफी दुखी हुई इसी दोरान उन्हों मा के पास मिलने पहुँच गए और अपनी मा जीजा भाई से पूछा की क्या बात है तो उनकी मा ने कुंधाड़ा किला को वापस पाने की बात कही इस पर सिवाजी महराज भी बहुत दुखी हुए उन्होंने कहा कि कुंधाड़ा जीतना अब आसान नहीं है क्योंकि प्यासकारों का मानना है कि जब जीजा भाई जी को छटपस साहुजी महराज ने कुंधाड़ा किला जीतना नामुंकिन बताया तो वह अत्याधिक कुरोधित हो गई और कहा कि अगर कुंधाड़ा किला वापस नहीं लाए तो वह उनको सराब दे देंगी और उनका सारा समर माराज नष्ट हो जाएगा इस पर सिवा जी महराज को अपने दोस्ट ताना जी की याद आती है और वे ताना जी मालोशरे को संधेशा देकर बुलाते हैं जब ताना जी सिवा जी के यहां पहुंचते हैं तो उनकी हिम्मत नहीं होती है कि वे ताना जी से कह सके कि कुंधाडा पर आकरमड करो क्योंकि कुंधाडा जी तना बहुत ही मुश्किल हो गया था आज तक जितने भी लोगों को आकरमड के लिए भेजा गया था उनमें से कि आपको मेरी माने बुलाया है वह सुनकर काफी खुस हुए और तुरंत मा जीजाबाई के पास पहुचे तब जीजाबाई ने इन्हें कुंधाड़ा को वापस लाने की बात कही ताना जी अपने बेटे के दिवाह जैसे काम को छोड़कर कुंधाड़ा पर आकरमण के लिए चत्रपती साहुची महराज की सेना में कई सरदार थे परन सिवाजी महराज ने कुंधाड़ा के लिए ताना जी को चुना था लेकिन ताना जी मारे गए जब सिवाजी महराज ने यह समाचार सुना तो यह बहुत दुखी हुए और उनके मुह से निकल पड़ा गढ़ आला पड़ सिंगेला जिसका मतलब होता है कि किला तो हमने जीत लिया पर अपना सेर खो दिया ताना जी की मरतियों के बाद कई दिनों तक सिवाजी महराज उनकी याद में रोते रहे और उन्हें कुंधाड़ा के लिए का नाम बदल कर सिंगड़ का किला नाम रख दिया ताना राव सिवाजी के साथ हल लडाई में जाते थे ताना जी को तलवार बाजी और लडाई करने का बहुत सौक था यही कारणद था क्यों है सिवाजी के सबसे अच्छे दोस्त थे चाना जी मालू सरे जब क्योंधाड़ा किला को जीतने के लिए गय ते तो वे अपने साथ उन धाड़ा किला एक बहुत ही मात्पोड अस्थान पर इस्तित था यह जमीन से बहुत उचे पहाड़ों पर बना हुआ था इसकी उचाई समुद्र तल से चवाली सोफिट की उचाई पर इस्तित है जिससे कि यह राजनितिक काड़ों से भी काफी मात्पोड था आज की समय में पुड़े से लगभग 30 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है यह किला जीतना सिवा जी महराज के समराज के लिए बहुत ही मात्पोड था कुंधाड़ा पर आकरमण के लिए ताना जी अपने सेनी के साथ एक यसोनती नाम की पालतु गोह ले गये थे जो कि एक बड़ी चिप के लिए आसानी से दिवार पर चड़ सकती है और खड़ी चटानों पर भी चड़ सकती है इतना ही नहीं यह अपने साथ कई लोगों का वजन भी संभाल सकती है ताना जी और उनके सेनकों की टुकड़ी रात के घने अंधेरे में पस्मी भाग जहां पर उँचे पहाड़ों कि खडी चदाए थी, वहां पहुचे और अपनी ये स्वेंति यानी बड़ी कि चबकली की कमर में रस्टी बांधी और उसके सहारे कुंढाडा किले पर चढ़ाई करने लगे कुंधाड़ा किले के परस्मी भाग में पहाड़ी होने के कारण वहाँ पर मुगलो का पहरा कम होता था और वहाँ पर ज्यादा सनिक पैनाथ नहीं थे कहा जाता है कि तानाजी मालू सिरे बहुत ही चालाग थे सिंगर की चढ़ाई से पहले वह कुंधाड़ा किले में पहुँच गए थे और जासूसी करने लगे थे और उन्होंने कुंधाड़ा की किले के बारे में सभी मारगो को पता लगा था उस समय उस के लिए का रच्चक उद्यभान था उद्यभान पहले राजपूर था